नमस्कार, जय हिंद दोस्तों, आप देख रहे हैं Master Video Official और आज के इस वीडियो में हम पढ़ रहे हैं Crown का सामान्य ज्ञान का बुक, जिसमें हमने स्टार्ट किया है भारत का भूगोल। काफ़ी इंपॉर्टेंट है, इससे आपके हर एक एग्जाम में प्रश्न बनते हैं, तो वीडियो को ध्यान से देखिएगा और अच्छा लगे तो शेयर वेयर जरूर कर दीजिएगा। पहला एक्सरसाइज है इसमें भारत का भौगोलिक परिचय। अच्छा, और Telegram और Instagram दोनों का लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है, जरूर जुड़ जाइएगा। दिया गया है भारत एक विशाल देश है, इसकी विशालता के कारण इसे उपमहाद्वीप की संज्ञा दी जाती है। विशालता के कारण ही इसे उपमहाद्वीप की संज्ञा दी जाती है। साथ ही जो नीचे का पार्ट है ना, वो महाद्वीप से टच करता है और ऊपर स्थल से टच करता है, तो दोनों जो इसका क्राइटेरिया है वो भी फुलफिल करता है और बड़ा तो है ही, तो इसीलिए भी इसे उपमहाद्वीप कहा जाता है। यह विश्व का अकेला देश है जिसका नाम हिंद महासागर से जुड़ा हुआ है, हिंद महासागर से, हिंदुस्तान से। अब इसकी आकृति, स्थिति एवं विस्तार दिया गया है। भारत की आकृति चतुष्कोणीय है। भारत की आकृति चतुष्कोणीय है। अक्षांश की दृष्टि से भारत उत्तरी गोलार्ध में स्थित है और देशांतर की दृष्टि से पूर्वी गोलार्ध के मध्य स्थित है। अक्षांश और देशांतर, देखिए जैसे धरती हुआ, धरती, तो ये लाइन जो है ऊपर से नीचे का लाइन जो होता है वो होता है गोलार्ध, ठीक ना, और ये जो लाइन होता है इसको हम कहते हैं अक्षांश, ठीक ना, ये हुआ अक्षांश। तो जो लेटा हुआ लाइन है ना वो क्या हुआ, अक्षांश। तो इस मामले में भारत जो है, जैसे अगर हम बात करें ये भूमध्य रेखा हुआ तो इसके उत्तर में है, कर्क रेखा पे हमारा देश है तो इसके उत्तर में है। लेकिन अगर इसकी बात करें जो गोलार्ध है, मतलब जो देशांतर हुआ, इसके क्या है, ये पूरब में है, ठीक ना। तो देशांतर की बात हो तब पूरब, और अगर बात हो अक्षांश की तो क्या होगा, ये उत्तर की तरफ होगा। इसका विस्तार दक्षिण में 8 डिग्री 4 मिनट से लेकर उत्तर में 37 डिग्री 6 मिनट उत्तरी अक्षांश तथा पश्चिम में, पश्चिम तो होगा ही नहीं, पूरब में 68 डिग्री 7 मिनट पूरब से लेकर 97 डिग्री 25 मिनट पूर्वी देशांतर के बीच स्थित है। कभी भी जो ये चौहद्दी जिसको कहते हैं विस्तार, उसमें दक्षिण और पश्चिम का जिक्र किया ही नहीं जाना चाहिए, ठीक ना, उत्तर और पूरब होगा हमेशा। देश का मानक समय साढ़े बिरासी डिग्री पूर्वी देशांतर है, जो कि नैनी इलाहाबाद उत्तर प्रदेश से गुजरता है और यह ग्रीनविच समय से साढ़े पाँच घंटा आगे चलता है। हम लोग घड़ी में टाइम भी मिलाते हैं, साढ़े पाँच घंटा आगे। यहाँ पे भी देखिए पूरब रहेगा, ठीक है ना, ऑप्शन में आपको पश्चिम उत्तर दक्षिण भी दिया रहेगा, तो पूरब होता है, साढ़े बिरासी डिग्री पूर्वी देशांतर पे होगा और ये साढ़े पाँच घंटा आगे चलता है।
भारतीय मानक समय से गुजरने वाले राज्य उत्तर प्रदेश, मध्य प्रदेश, छत्तीसगढ़, ओडिशा, आंध्र प्रदेश है। ये पांच स्टेट है जिससे होकर मानक समय गुजरता है। इस बार भी बिहार दरोगा में प्रश्न आया था कि किस राज्य से होकर टाइम जोन जो है हमारा भारतीय मानक समय वो नहीं गुजरता है, ठीक ना। I think गुजरता है था या नहीं गुजरता है, तो उसमें बहुत बच्चे तेलंगाना टिक करके आ गए थे, जबकि आंसर उसमें ओडिशा होना था, ठीक ना। तो ऐसे प्रश्न आते हैं, रिपीट कर लीजिए एक बार। उत्तर प्रदेश, मध्य प्रदेश, छत्तीसगढ़, उड़ीसा और आंध्र प्रदेश। भारत का क्षेत्रफल बत्तीस लाख सत्तासी हजार दो सौ तिरसठ वर्ग किलोमीटर है। बत्तीस लाख सत्तासी हजार दो सौ तिरसठ वर्ग किलोमीटर है। क्षेत्रफल की दृष्टि से भारत विश्व का सातवां बड़ा देश है। क्षेत्रफल की दृष्टि से भारत विश्व का सातवां बड़ा देश है। इसका क्षेत्रफल विश्व के क्षेत्रफल का दो दशमलव चार दो परसेंट है, दो दशमलव चार दो परसेंट। भारत से बड़े क्षेत्रफल वाले देश रूस, कनाडा, चीन, अमेरिका, ब्राज़ील और ऑस्ट्रेलिया हैं। सबसे बड़ा कौन सा हो जाएगा? रूस, उसके बाद कनाडा, फिर चाइना, उसके बाद अमेरिका, फिर ब्राज़ील, ऑस्ट्रेलिया और तब आता है इंडिया, उसके बाद अर्जेंटीना है। इसका विस्तार उत्तर दक्षिण दिशा में बत्तीस सौ चौदह किलोमीटर और पूरब से पश्चिम तक उनतीस सौ तैंतीस है। जैसे ऊपर से नीचे तक होगा तो ये है बत्तीस सौ चौदह किलोमीटर और पूरब से पश्चिम की बात करें तो वो कितना है? उनतीस सौ चौ उनतीस सौ तैंतीस किलोमीटर, उनतीस सौ तैंतीस। यह है बत्तीस सौ चौदह और यह है उनतीस सौ तैंतीस किलोमीटर। भारत की स्थल सीमा की लंबाई पंद्रह हजार दो सौ किलोमीटर है। इसके मुख्य भूमि की तटीय सीमा की लंबाई इकसठ सौ किलोमीटर है। इसको रिपीट कर लीजिए। भारत की जो स्थल सीमा है, जो पाकिस्तान से या फिर चाइना से जो स्थल सीमा है, समुद्र से नहीं स्थल से, वो कितना है? पंद्रह हजार दो सौ किलोमीटर। और इसका मुख्य तटीय सीमा, मुख्य मतलब हो गया जैसे अंडमान निकोबार को छोड़ दिया है, ठीक ना, मेन लैंड जो है इसका वो है इकसठ सौ किलोमीटर। वहीं अगर कुल तटीय सीमा की लंबाई करें तो वो पचहत्तर सौ सोलह किलोमीटर है। आपको सब याद करना पड़ेगा, ये पंद्रह हजार दो सौ भी, इकसठ सौ और पचहत्तर सौ सोलह, एक पंद्रह हजार दो सौ, इकसठ सौ, पचहत्तर सौ सोलह किलोमीटर। इस प्रकार भारत का जो कुल सीमा है सबको अगर जोड़ दें तो बाईस हजार सात सौ सोलह, बाईस हजार सात सौ सोलह दशमलव छः किलोमीटर।
भारत का पड़ोसी देश जिसके साथ सीमा का विस्तार है, यह प्रश्न बहुत अधिक आता है। सबसे अधिक बाउंड्री शेयर करता है भारत बांग्लादेश के साथ और सबसे कम करता है अफगानिस्तान के साथ, 104 या 106 किलोमीटर, ठीक ना। सबसे अधिक है बांग्लादेश के साथ चार हजार छियानवे दशमलव सात किलोमीटर, चार हजार छियानवे दशमलव सात किलोमीटर। चीन के साथ चौंतीस सौ अट्ठासी, चीन के साथ चौंतीस सौ अट्ठासी, पाकिस्तान के साथ तैंतीस सौ तेईस, नेपाल के साथ सत्रह सौ पंद्रह। याद रखिएगा सबसे अधिक किसके साथ? बांग्लादेश के साथ और सबसे कम अफगानिस्तान के साथ। भारत म्यांमार सोलह सौ तैंतालीस किलोमीटर, सोलह सौ तैंतालीस, भूटान के साथ छः सौ निन्यानवे, छः सौ निन्यानवे किलोमीटर और अफगानिस्तान के साथ एक सौ छः किलोमीटर। अफगानिस्तान का थोड़ा याद रखिएगा, पूछा जाता है कहीं कहीं, हालांकि एक सौ चार भी लिखा रहता है तो ऑप्शन में आपको मिल जाएगा इसी अकॉर्डिंग। अब है भारत का अंतिम बिंदु, जैसे पूरब में कौन है, पश्चिम में कौन सा बिंदु है वो, तो दक्षिणतम बिंदु यह है इंदिरा पॉइंट। देखिए दक्षिणतम बिंदु पूछे तो सीधा हो गया अंडमान निकोबार वाला इंदिरा पॉइंट, लेकिन पूछेगा मुख्य भूमि का दक्षिणतम पॉइंट तो वो कन्याकुमारी हो जाएगा, तब चेंज हो जाएगा। उत्तर बिंदु सबसे ऊपर वाला वो है इंदिरा कॉल, इंदिरा कॉल जम्मू कश्मीर में इंदिरा कॉल। इंदिरा कॉल और इंदिरा पॉइंट से कंफ्यूज कभी नहीं कीजिएगा, क्योंकि जम्मू कश्मीर में क्या होता है ना, आपका कॉल नहीं लगेगा अगर आपका लोकल सिम है तो, वहाँ पे आपका पोस्टपेड काम करता है, ठीक है ना, कॉल नहीं लगता। इसलिए जम्मू कश्मीर में कौन सा है, कॉल वाला चीज़ है। तो जम्मू कश्मीर हमारे क्या है, नॉर्थ में है, उत्तर में है, तो इसीलिए क्या हो जाएगा इंदिरा कॉल, कंफ्यूजन नहीं होगा। पश्चिम बिंदु अगर गुजरात के साइड बात करें तो वह है गौर माता, गौर मोता, गौर मोता गुजरात, गुजरात। और पूर्वी बिंदु में किबूथी, किबूथी ये अरुणाचल प्रदेश में है। पूर्वी बिंदु अरुणाचल प्रदेश में किबूथी। और मुख्य भूमि जो मैं जिक्र कर ही दिया था दक्षिणतम तमिलनाडु में है कन्याकुमारी, कन्याकुमारी। पड़ोसी देश की सीमा पर अवस्थित राज्य, बहुत इंपॉर्टेंट है ये सब। चीन के साथ भारत का पांच राज्य टच करता है, जम्मू कश्मीर, हिमाचल प्रदेश, उत्तराखंड, सिक्किम, अरुणाचल प्रदेश। जम्मू कश्मीर, हिमाचल प्रदेश, उत्तराखंड, सिक्किम, अरुणाचल प्रदेश, चीन के साथ पांच राज्य हो गए। नेपाल के साथ भी पांच है, उत्तर प्रदेश, उत्तराखंड, बिहार, पश्चिम बंगाल और सिक्किम। उत्तर प्रदेश, उत्तराखंड, बिहार, पश्चिम बंगाल और सिक्किम। बांग्लादेश के साथ भी पांच देश, पांच राज्य टच करता है, कंफ्यूज नहीं कीजिएगा, बांग्लादेश के साथ और चीन के साथ, नेपाल के साथ, सबके साथ पांच राज्य टच करते हैं, जबकि सीमा सबसे अधिक बांग्लादेश के साथ। पश्चिम बंगाल, असम, मेघालय, त्रिपुरा और मिजोरम। पाकिस्तान के साथ चार राज्य, गुजरात, राजस्थान, पंजाब, जम्मू कश्मीर। म्यांमार, म्यांमार के साथ अरुणाचल प्रदेश, नागालैंड। पाकिस्तान वाले को अब आप पांच कर सकते हैं, एक तो गुजरात, राजस्थान, पंजाब, जम्मू कश्मीर, लद्दाख भी हो जाएगा, ठीक ना, लद्दाख।
तो एक बार रिपीट कर लीजिए, पाकिस्तान के साथ गुजरात, राजस्थान, पंजाब, जम्मू कश्मीर और लद्दाख। म्यांमार के साथ अरुणाचल प्रदेश, नागालैंड, मणिपुर, मिजोरम। अरुणाचल प्रदेश, नागालैंड, मणिपुर, मिजोरम। भूटान, भूटान के साथ सिक्किम, पश्चिम बंगाल, असम, अरुणाचल प्रदेश। अब आता है अफगानिस्तान। अफगानिस्तान के साथ है जम्मू कश्मीर, जम्मू कश्मीर। शीर्ष पांच क्षेत्रफल वाले राज्य जिसका क्षेत्रफल सबसे अधिक है, तो पहले स्थान पर राजस्थान, चौंतीस हजार सॉरी तीन लाख बयालीस हजार दो सौ उनचालीस, तीन लाख बयालीस हजार दो सौ उनचालीस सबसे बड़ा राज्य है भारत का। दूसरे स्थान पे मध्य प्रदेश, फिर महाराष्ट्र, उत्तर प्रदेश, जम्मू कश्मीर। आगे शीर्ष पांच क्षेत्रफल वाले जिले, शीर्ष पांच क्षेत्रफल वाले जिले जिसमें सबसे बड़ा जिला कच्छ, ये एलडीसी में पूछा गया इस बार, एलडीसी में सबसे बड़ा जिला कौन सा है? कच्छ, यह है गुजरात में, गुजरात पैंतालीस हजार छः सौ बावन किलोमीटर स्क्वायर में है। उसके बाद लेह, जैसलमेर, बीकानेर, बाड़मेर। शीर्ष पांच तट वाले राज्य और केंद्र शासित प्रदेश जिसका तटीय रेखा सबसे लंबा है। सबसे अधिक तो अंडमान निकोबार का है उन्नीस सौ बासठ, अंडमान निकोबार। फिर आता है मुख्य भूमि में राज्य में गुजरात, गुजरात एक हज़ार चौहत्तर किलोमीटर। उसके बाद है आंध्र प्रदेश, तमिलनाडु, महाराष्ट्र। गुजरात काफ़ी इंपॉर्टेंट है, गुजरात, आंध्र प्रदेश, तमिलनाडु और महाराष्ट्र। जो प्रमुख अंतर्राष्ट्रीय सीमाएं हैं, भारत और चीन के बीच है मैकमोहन रेखा। मैकमोहन रेखा ये 1914 में निर्धारित किया गया था, 27 अप्रैल 1914, मैकमोहन रेखा। भारत पाकिस्तान के बीच है Radcliffe line, Radcliffe रेखा 15 अगस्त 1947 को निर्धारित हुआ था भारत पाकिस्तान के बीच। आगे भारत अफगानिस्तान डूरंड रेखा, डूरंड रेखा ये विभाजन जब भारत पाकिस्तान अलग हुआ उससे पहले हुआ था, भारत अफगानिस्तान के बीच डूरंड रेखा। प्रमुख चैनल और जलडमरू मध्य है, ये बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है ये, ठीक है ना, इससे प्रश्न आते हैं। इंदिरा पॉइंट और इंडोनेशिया के बीच है ग्रेट चैनल। ग्रेट चैनल कहाँ पे है? इंदिरा पॉइंट और इंडोनेशिया के बीच, यानी अंडमान निकोबार और इंडोनेशिया के बीच। लघु अंडमान कार निकोबार 10 degree channel, 10 degree channel. Minicoy Lakshadweep ये 9 डिग्री चैनल पे, मिनिकॉय लक्षद्वीप, मिनिकॉय लक्षद्वीप कहाँ पे है? 10 डिग्री चैनल पे है। आगे है वन मिनट, मिनिकॉय लक्षद्वीप 9 डिग्री चैनल, मालदीव और मिनिकॉय ये है 8 डिग्री चैनल। मिनिकॉय लक्षद्वीप होगा तो 9 डिग्री और मालदीव और मिनिकॉय होगा तो 8 डिग्री चैनल।
आगे भारत और श्रीलंका के बीच मन्नार की खाड़ी और पाक जल संधि, पाक स्ट्रेट। कर्क रेखा। कर्क रेखा भारत के मध्य से गुजरती है। यह आठ राज्य से होकर गुजरती है, जो इस प्रकार है: गुजरात, राजस्थान, मध्य प्रदेश, छत्तीसगढ़, झारखंड, पश्चिम बंगाल, त्रिपुरा और मिजोरम। कुल आठ राज्य कौन कौन से हैं? गुजरात, राजस्थान, मध्य प्रदेश, छत्तीसगढ़, झारखंड, पश्चिम बंगाल, त्रिपुरा और मिजोरम। भारत की प्रादेशिक जल यानी समुद्री सीमा इस आधार पर रेखा से 12 समुद्री मील की दूर तक है। इसका प्रयोग का भारत को पूर्ण अधिकार प्राप्त है। मतलब जैसे समुद्री सीमा ऐसा है भारत का नक्शा, आगे पानी है, तो इससे 12 मील तक, 12 समुद्री मील तक भारत इसके अंदर कोई गतिविधि कर सकता है अपने सुरक्षा प्रोस्पेक्टिव से, ठीक ना, क्योंकि इसके अंदर कोई जहाज आएगा तो उसको भारत डिस्ट्रॉय कर सकता है। वो क्या होता है, भारत का ही सीमा, वो हर देश का अपना 12 समुद्री मील के आसपास ही लगभग सबका होता है। आगे संलग्न क्षेत्र, यह आधार क्षेत्र से 24 समुद्री मील दूर होता है। यह भारत की सीमा शुल्क की वसूली और वित्तीय अधिकार प्राप्त होता है। इसके अंदर कोई आएगा तो भारत उससे वसूल सकता है कि आप हमारे क्षेत्र में क्यों आए हैं। अनन्य अधिकार, अनन्य आर्थिक क्षेत्र, इस आधार रेखा से 200 समुद्री मील तक यह भारत को वैज्ञानिक अनुसंधान और प्राकृतिक संसाधन के दोहन की छूट है, मतलब वहाँ पे खनन कर सकता है। उच्च सागर, अनन्य आर्थिक क्षेत्र के बाद उच्च सागर है, जहाँ सभी देशों को समान अधिकार प्राप्त होता है। सभी देश वहाँ पर अपना जो मनो करेगा। एक समुद्री मील 1.8 किलोमीटर के बराबर होता है। काफ़ी इंपॉर्टेंट है। एक जो नॉटिकल माइल होता है वो 1.8 किलोमीटर के बराबर होता है, एक नॉटिकल मील। भारत में विदेशी क्षेत्रों का समावेश, भारत में विदेशी क्षेत्रों का समावेश 15 अगस्त 1947 को स्वतंत्रता के बाद फ्रांस एवं पुर्तगाल के अधीन कई क्षेत्रों का भारत में विलय हुआ, जो इस प्रकार है। पुर्तगाल के अधीन क्षेत्र क्या सब है? पहला है दादर और नगर हवेली, दादर और नगर हवेली, दमन और दीव और फिर गोवा। फ्रांस के अधीन क्षेत्र, इसमें है चंदेर नागौर, पांडिचेरी, कराईकल, माहे, यमन, ये सब फ्रांस के अधीन था। 9 मई उन्नीस सौ सत्तासी को छप्पनवें संविधान संशोधन द्वारा गोवा 25वां राज्य बना था। कब बना था? उन्नीस सौ सत्तासी, छप्पनवां संविधान संशोधन। अब प्रमुख तथ्य दिया गया है, भारत का वह राज्य जो तीन तरफ से बांग्लादेश से घिरा है वह है त्रिपुरा। त्रिपुरा तीन तरफ से बांग्लादेश से घिरा हुआ है। त्रिपुरा और बांग्लादेश की सीमा शून्य रेखा कहलाती है। त्रिपुरा और बांग्लादेश की रेखा शून्य रेखा कहलाती है।
पाकिस्तान से लगे भारत के किस राज्य की सीमा सबसे लंबी है? जम्मू कश्मीर की। जम्मू कश्मीर 1225 किलोमीटर। भारतीय उपमहाद्वीप में शामिल देश है भारत, पाकिस्तान, बांग्लादेश, नेपाल और भूटान। भारतीय उपमहाद्वीप में भारत, बांग्लादेश, पाकिस्तान, नेपाल और भूटान। भारत का दक्षिणतम बिंदु 6 डिग्री 4 मिनट उत्तरी अक्षांश पर है। दक्षिणतम बिंदु कौन सा है? कन्याकुमारी। भारतीय राज्यों की संख्या जो पड़ोसी देशों की सीमा से जुड़े हुए हैं वो अब कितने हो जाएंगे? 17 ही हालांकि होंगे राज्य, और वैसे केंद्र शासित प्रदेश में 18 हो जाएगा ना, 18। भारत, इसे जम्मू कश्मीर लद्दाख की बात कर रहा। भारत का अक्षांशीय एवं देशांतरीय विस्तार 29 डिग्री 2 मिनट से लेकर 29 डिग्री 18 मिनट तक है। पुदु मतलब पांडिचेरी या पुदुचेरी केंद्र शासित क्षेत्र में सम्मिलित हुआ। माहे केरल, कराईकल पुदुचेरी तमिलनाडु का और यमन आंध्र प्रदेश का। मरकत द्वीप, मरकत द्वीप एमराल्ड आइलैंड के नाम से जाना जाता है, अंडमान और निकोबार में है। भारतीय संघ में शामिल राज्य और केंद्र शासित प्रदेशों की संख्या क्रमशः अब 28 और 8 है। देखो नया एडिशन बुक है तब भी ये सब है। राज्य कितने हो गए? 28 और 8 केंद्र शासित प्रदेश। भारत के पूर्वोत्तर राज्य जिनकी सीमाएं बांग्लादेश से नहीं मिलती है, पूर्वोत्तर में है पर बांग्लादेश से नहीं मिलता, वो है नागालैंड, मणिपुर, अरुणाचल प्रदेश और सिक्किम। मैकमोहन रेखा चीन और भारत के किस राज्य से, तो किस राज्य के बीच में? अरुणाचल प्रदेश। अरुणाचल प्रदेश। इंदिरा पॉइंट की विषुवत रेखा से दूरी 876 किलोमीटर, ये भी पूछा जाता है, जो विषुवत रेखा से इंदिरा पॉइंट की दूरी कितनी है? 876 किलोमीटर, 876। पूरे भारत का अक्षांशीय विस्तार अंडमान निकोबार द्वीप समूह सहित 8 डिग्री 4 मिनट से 37 डिग्री 6 मिनट उत्तरी अक्षांश है। राज्य के शीर्ष 5 तटरेखा वाले राज्य गुजरात, आंध्र प्रदेश, तमिलनाडु, महाराष्ट्र और केरल है। नेपाल, भूटान और चीन की सीमा से मिलने वाला एक राज्य है केरल, सॉरी सिक्किम, माफ कीजिएगा, सिक्किम ऐसे उठा हुआ है ना, तो इसे नेपाल है, इसे भूटान है और ऊपर से चाइना है। नेक्स्ट एक्सरसाइज है हमारा भारत के भौतिक प्रदेश। भारत के भौतिक प्रदेश। भारत की भौतिक आकृति को मुख्यतः 5 भागों में विभाजित किया जाता है। पहला है उत्तर का हिमालय पर्वत श्रृंखला, उत्तर का हिमालय पर्वत श्रृंखला, प्रायद्वीपीय पठार, उत्तर भारत का मैदान, तटवर्ती मैदान और भारतीय द्वीप समूह। उत्तर का हिमालय पर्वत श्रृंखला, प्रायद्वीपीय पठार, उत्तर भारत का मैदान, तटवर्ती मैदान और भारतीय द्वीप समूह।
उत्तर भारत का हिमालय पर्वत श्रृंखला। हिमालय का विस्तार भारत के उत्तर में, हिमालय का विस्तार भारत के उत्तर में मुख्यतः उत्तर पश्चिम सिंधु से और दक्षिण पूरब ब्रह्मपुत्र तक पाया जाता है। पूरब से पश्चिम दिशा में इसकी लंबाई 2400 किलोमीटर है। पूरब से पश्चिम 2400 किलोमीटर लंबाई, इसकी चौड़ाई 400 किलोमीटर और मतलब जम्मू कश्मीर में 400 किलोमीटर और अरुणाचल प्रदेश में 150 किलोमीटर है हिमालय की चौड़ाई। हिमालय भूगर्भीय रूप से युवा एवं बनावट के दृष्टिकोण से वलित पर्वत है, ब्लॉक फोल्ड माउंटेन। आगे इसका ढाल तिब्बत की ओर अवतल तथा भारत की ओर उत्तल है, मतलब तिब्बत की ओर से चढ़ना मुश्किल है, नहीं चढ़ पाएगा आदमी, इस टाइप से है, ठीक ना। तो अवतल है और यहाँ से उत्तल है। हिमालय पर्वत की उत्पत्ति टेथिस भूसन्नति के मलबे के लगातार जमाव, धंसाव और वलन क्रिया से हुआ है। किससे? टेथिस, याद रखिएगा ये टेथिस भूसन्नति। प्लेट विवर्तनी सिद्धांत जो प्लेट टेक्टोनिक थ्योरी होता है, इसके अनुसार इंडियन एवं यूरेशियन प्लेटों के टकराव से हिमालय का निर्माण हुआ है। इंडियन प्लेट प्रतिवर्ष 5 सेंटीमीटर की दर से यूरेशियन प्लेट से टकरा रही है, जिसके कारण इस पर्वत की ऊंचाई प्रतिवर्ष 5 सेंटीमीटर की दर से बढ़ रही है। इस श्रृंखला को चार प्रमुख समानांतर पर्वत श्रेणी में विभक्त किया गया है, जैसे एक है ट्रांस हिमालय, फिर है मध्य या लघु हिमालय, बृहद या हिमालय इसको हिमाद्री कहते हैं, और शिवालिका या बाह्य या उप हिमालय। तो चार पार्ट है हिमालय का, सब समांतर टाइप से है। तो पहला है ट्रांस हिमालय। ट्रांस हिमालय महान हिमालय के उत्तर में तिब्बत में स्थित है। तिब्बत इस तरह से बटा हुआ है, तो उत्तर में तिब्बत के साइड है। ट्रांस हिमालय के दक्षिण से उत्तर में क्रमशः कैलाश, जास्कर, लद्दाख और काराकोरम श्रेणियां पाई जाती है। ट्रांस हिमालय में दक्षिण से उत्तर में क्रमशः, मतलब दक्षिण से ऊपर इस टाइप से, दक्षिण से उत्तर की तरफ कैलाश, जास्कर, लद्दाख और काराकोरम श्रेणी पाई जाती है। तो ये सब किस पे हो गया? ट्रांस हिमालय पे हो गया। कैलाश, जास्कर, लद्दाख और काराकोरम। कैलाश, जास्कर, लद्दाख और काराकोरम किस पे हो गया? ट्रांस हिमालय पे हो गया। भारत की सबसे ऊंची चोटी जो केटू या गॉडविन ऑस्टिन है, ये भी कहाँ पे है? काराकोरम श्रेणी में स्थित है, जिसकी ऊंचाई छियासी सौ छियासी सौ ग्यारह मीटर है। अगर ट्रांस हिमालय के प्रमुख हिमनद या हिमखंड कह लो, सियाचिन, सियाचिन जिसकी लंबाई 75 किलोमीटर है, नुब्रा घाटी, हिस्पाड़ा 61 किलोमीटर है, हुजा पे है, बटूरा अंठावन किलोमीटर हुजा, बियाफो 60 किलोमीटर सिगार और बाल्टोरा अंठावन, ये भी सिगार घाटी। आगे है राकापोसी, जो लद्दाख श्रृंखला का सर्वोत्तम शिखर है, विश्व का सबसे बड़ी ढाल वाली चोटी है राकापोसी। राकापोसी। स्वेन होडेन, स्वेन होडेन ने काराकोरम श्रेणी को उच्च एशिया की रीढ़ कहा है, blackbone, backbone of high Asia. Hinge line या सूजर जोन ट्रांस और बृहद हिमालय को अलग करता है। हिंज लाइन और सूजर जो है वो बृहद हिमालय को अलग करता है। आगे बृहद हिमालय, दूसरा हिमाद्री या सर्वोच्च हिमालय कहते हैं उसको, बृहद हिमालय को। महान हिमालय कश्मीर के नंगा पर्वत से लेकर अरुणाचल के नामचा बारव तक विस्तृत है। इसकी चौड़ाई 25 किलोमीटर और औसत ऊंचाई 6100 किलोमीटर है, जबकि इसकी लंबाई 2500 किलोमीटर है। भारत तिब्बत मार्ग जो शिमला और गंगटोक को जोड़ता है, सतलज घाटी में सिपकिला दर्रे से होकर जाता है। सिक्किम की चुम्बी घाटी जिलपाला दर्रे से होकर पश्चिम बंगाल के कलिमपोज में तिब्बत की राजधानी तहासा इसी सड़क मार्ग से जाता है। हिमालय का प्रमुख दर्रा है जिसमें राज्य कश्मीर है। दर्रा कौन सा है? बुर्जिल और जोजिला। बुर्जिल दर्रा और जोजिला दर्रा काफ़ी इंपॉर्टेंट है। कश्मीर में बुर्जिल और जोजिला। हिमाचल प्रदेश में बारह लाचला और सिपकिला, बारह लाचला और सिपकिला, बारह लाचला और सिपकिला। उत्तराखंड थागला नीति लेपुलेख, थागला नीतू नीति लेपुलेख। सिक्किम में नाथुला जिलपला, नाथुला जिलपला। अरुणाचल प्रदेश बोमडिला और बुमला, बोमडिला और बुमला। हिमालय की सर्वोच्च चोटियां महान हिमालय में पाई जाती है। माउंट एवरेस्ट विश्व की सर्वोच्च चोटी है, जिसे तिब्बती भाषा में चोमोलुंगामा, चोमोंगुलामा यानी पर्वतों की रानी और नेपाल में सागर माथा कहा जाता है। आगे प्रमुख दर्रे मतलब ऊंचे शहर। माउंट एवरेस्ट ये नेपाल में है, सबसे ऊंचा यही है, अट्ठासी सौ अड़तालीस अब अट्ठासी सौ पचास कह लो। कंचनजंगा भारत, कंचनजंगा भारत, भारत में सबसे ऊंचा पचासी सौ अंठानवे कंचनजंगा। मकालू नेपाल, धौलागिरी नेपाल, नंगा पर्वत भारत में ही है, अन्नपूर्णा नेपाल, नंदा देवी भारत, नामचा बरुआ भारत, गरुला माघात Nepal. Main, main central thrust महान और हिमालय मध्य हिमालय को अलग करता है। मेन सेंट्रल थ्रस्ट महान और मध्य हिमालय को अलग करता है। मध्य हिमालय और लघु हिमालय। मध्य हिमालय महान हिमालय के दक्षिण में स्थित है, जिसकी चौड़ाई 80 से 100 किलोमीटर तथा ऊंचाई 1800 मीटर से लेकर 3000 मीटर के बीच स्थित है।
पीर पंचाल श्रृंखला सबसे लंबी और सबसे महत्वपूर्ण श्रृंखला है, जिसके मध्य में कश्मीर घाटी पाई जाती है। पीर पंचाल श्रृंखला सबसे लंबी है और सबसे महत्वपूर्ण श्रृंखला है, इसके मध्य में कश्मीर घाटी पाई जाती है। पीर पंचाल श्रेणी कश्मीर में मिलेगा, धौलाधर श्रेणी हिमाचल प्रदेश में और महाभारत श्रेणी नेपाल में। इस श्रेणी में पाए जाने वाले प्रमुख पर्वतीय नगर हैं धर्मशाला, डलहौजी नगर, शिमला, मसूरी, रानीखेत, नैनीताल, अल्मोड़ा, दार्जिलिंग। मध्य हिमालय में पीर पंचाल एवं बनिहाल प्रमुख दर्रे हैं। बनिहाल दर्रे से होकर जम्मू का जम्मू श्रीनगर मार्ग गुजरता है। जवाहर सुरंग भी इसी दर्रे में है, पीर पंचाल और बनिहाल में। शिमला लघु हिमालय की धौलाधर श्रेणी पर स्थित है। शिमला लघु हिमालय की धौलाधर श्रेणी पर स्थित है। लघु हिमालय की ढाल पर पाए जाने वाले छोटे छोटे घास के मैदानों को कश्मीर में मार्ग कहा जाता है, मर्ग कहा जाता है, जैसे कि गुलमर्ग, सोनमर्ग। उत्तरांचल में इसको बिग्युअल और पयार कहा जाता है। मर्ग जहाँ पे होगा तो वो कश्मीर का हो गया, उत्तरांचल में से बुग्याल और पयार कहा जाता है। नेपाल नेपाल कांगड़ा और कुल्लू घाटी मध्य हिमालय में पाया जाता है। नेपाल कांगड़ा और कुल्लू घाटी मध्य हिमालय में पाया जाता है। आगे शिवालिक हिमालय यानी उप हिमालय या बाहरी हिमालय। यह हिमालय की सबसे नवीनतम श्रेणी है, जिसकी चौड़ाई 10 से 50 किलोमीटर तथा ऊंचाई 900 से 1200 मीटर के बीच है। इसका विस्तार पंजाब के पोतवार बेसिन से कोसी नदी तक है। इसका विस्तार पंजाब के पोतवार बेसिन से कोसी नदी तक है। शिवालिक को जम्मू में जम्मू पहाड़ी तथा अरुणाचल में डाफला, मिसमी मीर और अबेर पहाड़ी के नाम से जाना जाता है। लघु हिमालय एवं शिवालिक श्रेणी के बीच कई घाटी पाई जाती है, जिन्हें पूरब में द्वार जैसे हरिद्वार, कोटद्वार और पश्चिम में दून कहा जाता है, जैसे कि देहरादून। यह लघु हिमालय और शिवालिक श्रेणी के बीच में। नदी घाटी के आधार पर हिमालय का वर्गीकरण सिडनी बुर्नार्ड नामक सिडनी बुर्नार्ड नामक वैज्ञानिक ने हिमालय का वर्गीकरण चार भागों में किया था। पंजाब हिमालय ये सिंधु से सतलज तक है, 560 किलोमीटर। इसमें जास्कर, लद्दाख, काराकोरम और पीर पंचाल को ऐड किया। कुमायूं हिमालय ये सतलज से काली तक है, 320 किलोमीटर। इसमें बद्रीनाथ, त्रिशूल, माना, गंगोत्री, नंदा देवी, कामेत ये सब आया गया। नंदा देवी जो है वो कुमायूं हिमालय का सर्वोच्च शिखर है। नंदा देवी कुमायूं हिमालय का सर्वोच्च शिखर है। फिर है नेपाल हिमालय, ये काली से तिस्ता तक है, 800 किलोमीटर। इसमें अन्नपूर्णा वन, धौली धौलीगिरी, गोसाईनाथ, कंचनजंगा, मकालू और एवरेस्ट आ गया। और आगे है असोम हिमालय, ये तिस्ता से देहिंग तक है, 720 किलोमीटर। इसमें कुलाकागढ़ी, जांगसांगला, चुमलाहाड़ी, नामचा बरुआ।
आगे है प्रायद्वीपीय पठार। प्रायद्वीपीय पठार प्रायद्वीपीय पठार गोंडवाना लैंड का भाग है। इसकी आकृति त्रिभुजाकार है। यह राजस्थान से कुमारी अंतरीप तक 1700 किलोमीटर तथा गुजरात से पश्चिम बंगाल 1400 किलोमीटर तक 16 लाख वर्ग क्षेत्रफल पर फैला हुआ है। नर्मदा नदी का भ्रमण इस पठार को दो असमान भागों में बांटता है, नर्मदा घाटी का भ्रमण। आगे प्रायद्वीपीय पठार, मध्यवर्ती उच्च भूमियां और इधर दक्कन का पठार दिया गया है, जिसमें अरावली श्रेणी, मध्य मतलब इसमें दक्कन का पठार में सतपुड़ा श्रेणी, पूर्वी राजस्थान की उच्च भूमि, मालवा का पठार, बुंदेलखंड उच्च भूमि, विंध्याचल। सतपुड़ा श्रेणी, महाराष्ट्र का पठार, महानदी बेसिन, उड़ीसा उच्च भूमि, दंडकारण्य, तेलंगाना आंध्र पठार, कर्नाटक का पठार, तमिलनाडु का पठार, पश्चिमी घाट और पूर्वी घाट आता है। और इधर पठार वाले में मेघालय का पठार, छोटा नागपुर का पठार, विंध्याचल, बाहेलखंड और ये पढ़ ही लेते बुंदेलखंड उच्च भूमियाँ। आगे मध्यवर्ती उच्च भूमियाँ, अरावली श्रेणी, यह श्रेणी पालनपुर जो कि गुजरात में है, यहाँ से लेकर राजस्थान हो राजस्थान होते हुए दिल्ली तक लगभग 800 किलोमीटर लंबाई में विस्तृत है, जिसका सर्वोच्च शिखर गुरु शिखर 1722 मीटर है। आबू की पहाड़ियों में स्थित है ये। इन्हें उदयपुर के उत्तर पश्चिम में जरगा पहाड़ियाँ डोडगढ़ के निकट, मारवाड़ की पहाड़ियाँ अलवर के निकट हर्षनाथ पहाड़ी और उत्तर में दिल्ली रिज भी कहा जाता है। मालवा का पठार, इसकी सीमाओं का निर्धारण उत्तर में अरावली, दक्षिण में विंध्य श्रेणी, पूरब में बुंदेलखंड से होता है। इस पठार के उत्तर में चंबल नदी अवनालिका अपरदन करती है, अवनालिका आवर्धन करती है। आगे है बुंदेलखंड, बाघेलखंड, विंध्याचल। बुंदेलखंड, बाघेलखंड, विंध्याचल। मालवा पठार के उत्तरी भाग को बुंदेलखंड एवं उत्तर पूर्वी भाग को बाघेलखंड कहा जाता है। बुंदेलखंड पठार नीस चट्टानों से निर्मित और मालवा के पठार के दक्षिण सिरे से विंध्य श्रेणी लगभग 1050 किलोमीटर लंबाई में विस्तृत है। विंध्य श्रेणी के दक्षिण में नर्मदा की संकीर्ण घाटी है, जिसका निर्माण अधोभ्रंशन द्वारा होता है। नर्मदा जबलपुर के निकट धुआंधार प्रपात बनाती है। नर्मदा जबलपुर के निकट धुआंधार प्रपात बनाती है। आगे छोटा नागपुर का पठार, इसका विस्तार बिहार, झारखंड, उड़ीसा एवं पश्चिम बंगाल में पाया जाता है। महानदी, स्वर्णरेखा, सोन और दामोदर इस पठार की मुख्य नदियां हैं। इसमें ग्रेनाइट एवं नीस चट्टानों की प्रधानता है। इस पठार को भारत का रूढ़ कहा जाता है। यहाँ पाए जाने वाले खनिजों में लोहा, कोयला, अभ्रक, तांबा, यूरेनियम एवं टंगस्टन प्रमुख है। दामोदर घाटी एक भ्रंश के रूप में है। दामोदर घाटी एक भ्रंश के रूप में है। मेघालय का पठार, यह प्रायद्वीपीय पठार का बहिश्रय है। यह भ्रमण के कारण भारतीय प्रायद्वीप से मालदा गैप द्वारा पृथक हो जाता है। इस पठार में गारो, खासी, जैंतिया, मिकिर एवं रेगमा पहाड़ियाँ स्थित होती है। शिमला शिखर जो कि 1961 मीटर ऊंचा है, इस क्षेत्र का उच्चतम शिखर है। शिलोंग शिखर। अगले दक्कन का पठार। दक्कन का पठार यह त्रिभुजाकार पठार पूरब तथा पश्चिमी घाट, सतपुड़ा, मैकाल और राजमहल पहाड़ियों के बीच सात लाख वर्ग किलोमीटर क्षेत्र में विस्तृत है। इसकी ऊंचाई 500 से 1000 मीटर है। इसमें जीवाश्म रहित ग्रेनाइट, नीस, बेसाल्ट, चूना पत्थर और क्वार्ट्ज शैल मिलता है। सतपुड़ा श्रेणी यह नर्मदा एवं तप्ती नदियों की घाटियों के मध्य स्थित है। इस श्रेणी में राजपिपला पहाड़ियाँ, महादेव पहाड़ी तथा मैकाल श्रेणी सम्मिलित है। पंचमढ़ी के निकट महादेव पंचमढ़ी के निकट महादेव पर्वत पर स्थित धूपगढ़ सतपुड़ा पर्वतमाला की सबसे ऊंची चोटी है। अमरकंटक मैकाल पर्वत का सर्वोच्च शिखर और सतपुड़ा श्रेणी का दूसरा मुख्य चोटी है। आगे है महाराष्ट्र का पठार। कोंकण तट एवं सह्याद्री को छोड़कर यह संपूर्ण महाराष्ट्र राज्य में विस्तृत है। इस पठार की पांच सूक्ष्म इकाइयां हैं। अजंता की पहाड़ियाँ, गोदावरी घाटी, अहमदनगर बालाघाट पठार, भीमा बेसिन घाट, भीमा बेसिन एवं महादेव उच्च भूमि, ये पांच पार्ट हुआ। फिर आता है महान महानदी बेसिन, इसे छत्तीसगढ़ का मैदान भी कहते हैं। पश्चिम सिरे पर मैकाल श्रेणी तथा दक्षिण सिरे पर राजहरा पहाड़ियाँ हैं। इसकी रचना धरवार शैल से हुई है, धरवार शैल से। उड़ीसा उच्च भूमि, गरजात पहाड़ियाँ उत्कल तट के किनारे स्थित है। इस आर्द्र भूमि में मलयगिरी, मेघसानी, महेंद्रगिरी यह सर्वोच्च शिखर है। दंडकारण्य यह उड़ीसा, छत्तीसगढ़ एवं आंध्र प्रदेश में विस्तृत है। इसमें तेल, अदांती, सबरी और सिलेरू नदियां बहती है। प्रदेश के दक्षिणी पश्चिमी भाग में मलकानगिरी का पठार स्थित है, मलकानगिरी। आगे है तेलंगाना का पठार। इस पठार की दो सूक्ष्म इकाइयां हैं, तेलंगाना और रायलसीमा उच्च भूमियां। रायलसीमा पठार एक समतल भूमि है। कर्नाटक का पठार यह कर्नाटक एवं केरल के कुछ भाग में स्थित है। मुलानगिरी बाबा बुदन पहाड़ी की सर्वोच्च शिखर है। तमिलनाडु का पठार, यह पठार दक्षिण सह्याद्री और तमिलनाडु तटीय मैदान पर विस्तृत है, जहां जवादी, शिवराय, कालरायन और पंचमलाई की पहाड़ियां पाई जाती है। जवादी और शिवराय पहाड़ियों में इसकी रचना नीस और चार्नोकाइट से हुई है। फिर आता है पश्चिमी घाट सह्याद्री। यह तापी के मुहाने से कन्याकुमारी तक 1600 किलोमीटर लंबे क्षेत्र में विस्तृत है। ये अवरोधी पर्वत ब्लॉक माउंटेन है।
उत्तरी सह्याद्री का सर्वोच्च शिखर कालसुबाई कालसुबाई है। महाबलेश्वर दूसरी प्रमुख चोटी है जहां से कृष्णा नदी निकलती है। महाबलेश्वर की ऊंचाई 1438 मीटर है। दक्षिणी सह्याद्री की सर्वोच्च शिखर केंद्रमुख है। पूर्वी घाट एवं पश्चिमी घाट की पर्वत नीलगिरी पर्वत ग्रंथि में मिलते हैं, जिसकी सर्वोच्च शिखर दोदा बेट्टा है, छब्बीस सौ सैंतीस मीटर ऊंचा है दोदा बेट्टा। दक्षिणी भारत का दूसरा सर्वोच्च शिखर है। उंटी उटकमंड नीलगिरी में स्थित है। नीलगिरी के दक्षिण में अन्नामलाई की पहाड़ी, जिससे अन्नामुडी चोटी जो कि छब्बीस सौ पंचानवे मीटर है, दक्षिण भारत की सर्वोच्च चोटी है अनामुडी। यह पाल घाट के दर्रे द्वारा नीलगिरी से अलग होती है। पाल घाट के दर्रे द्वारा नीलगिरी से अलग होता है। अन्नामलाई की एक शाखा उत्तर पूरब में पालनी के पहाड़ी और दक्षिण के कार्डिमम यानी इलायची की पहाड़ियों के रूप में फैली हुई है। कार्डिमम पहाड़ियों के दक्षिण में नागर कोयल की पहाड़ियां हैं। डोडा डोडा इकनाल पलनी की पहाड़ियों में स्थित है। आगे है पश्चिम घाट के प्रमुख दर्रे, उत्तर से दक्षिण की ओर यहाँ पे दिया गया है। पहला इसमें दिया गया थालघाट दर्रा, मुंबई नागपुर कोलकाता रेल मार्ग एवं सड़क मार्ग से गुजरता है ये थालघाट दर्रा। फिर है भोरघाट दर्रा, मुंबई पुणे बेलगांव चेन्नई रेल मार्ग और सड़क मार्ग गुजरता है भोरघाट दर्रा। फिर है पालघाट दर्रा, कालीकट त्रिचूर कोयम्बटूर कोच्चि के रेल और सड़क मार्ग गुजरते हैं पालघाट दर्रा। सेनेकोटा दर्रा तिरुवनंतपुरम एवं मदुरई को जोड़ता है सेन सेनेकोटा दर्रा। आगे पूर्वी घाट, यह महानदी की घाटी से नीलगिरी तक 1300 किलोमीटर लंबा लंबाई में फैला हुआ है। उत्तर से दक्षिण की ओर पाई जाने वाली पहाड़ियों के क्रम है सेवराय, जवादी, नल्लामलाई, पालकोडा एवं नीलगिरी। महेंद्रगिरी पूर्वी घाट की सर्वोच्च चोटी है। महेंद्रगिरी भारत का मैदान, यह मैदान उत्तर में हिमालय एवं दक्षिण में प्रायद्वीपीय पठार के बीच सात लाख वर्ग किलोमीटर क्षेत्र में विस्तृत है। यह एक कॉपीय प्रदेश है जो सिंधु, गंगा, ब्रह्मपुत्र एवं उसकी सहायक नदियों द्वारा लाए गए अवसादों से निर्मित है। ये मैदान 2400 किलोमीटर लंबाई और 150 से लेकर 480 किलोमीटर चौड़ाई में विस्तृत है। काप के निक्षेपों की प्रकृति, प्रबलता, प्रवणता, अपवाह आदि के आधार पर विशाल मैदान को निम्न भागों में बांटा गया है। पहला है भावर। यह शिवालिक तलहटी के सहारे सिंधु से तीस्ता नदी तक स्थित है। यह 8 से लेकर 16 किलोमीटर चौड़ी पट्टी है जिसकी रचना बजरी पत्थर कंकड़ से हुई है। अधिक सरंध्रता के कारण यह छोटी छोटी नदियां विलुप्त हो जाती है। इस प्रकार कृषि के लिए अधिक उपयोगी यह नहीं होती है। आगे है तराई।
यह भावर के दक्षिण में 15 से 30 किलोमीटर चौड़ी दलदली पट्टी है। यह नदियाँ पुनः प्रकट होती है। आगे है बांगर। यह पेटी उच्च भूमि या पुरानी कॉप के निक्षेप से निर्मित कॉपीय वेदिकाएं हैं। इसमें कैल्शियम कार्बोनेट और कंकड़ की अधिकता पाई जाती है। पंजाब और हरियाणा में शुष्क भागों में लवण युक्त सफ़ेद परत वाली बांगर को रेह या कल्लर कहते हैं। उत्तर प्रदेश में भी कहीं कहीं बालू के ढेर पाए जाते हैं जिन्हें भूड़ कहते हैं। अब आता है खादर। यह पेटी बाढ़ के मैदानों की नवीन काप को सूचित करती है जो प्रतिवर्ष बाढ़ के समय सिल्ट के नए निक्षेप से समृद्ध होती है। इसकी उपजाऊ शक्ति में प्रतिवर्ष वृद्धि होती है। फिर आता है डेल्टा। डेल्टाई मैदान मुख्यतः कीचड़ तथा दलदल युक्त होता है। इसमें उच्च भूमियाँ चार एवं दलदली भूमियाँ बिल कहलाती है। आगे तटवर्ती मैदान। तटवर्ती पठार से पूर्वी एवं पश्चिमी तट की ओर अर्थात पूरब और पश्चिमी घाट और समुद्र के बीच तटीय मैदान विस्तृत है। पश्चिमी तटीय मैदान यह प्रायद्वीप के पश्चिम में कच्छ की खाड़ी से लेकर कुमारी अंतरीप तक 1400 किलोमीटर लंबाई में फैला हुआ है। इसकी औसत चौड़ाई 10 से लेकर 25 किलोमीटर है। यह सर्वाधिक चौड़ाई 80 किलोमीटर नर्मदा और तापी के मुहाने के निकट पर है। यहाँ पर अधिकतर नदियाँ ज्वार नदमुख का निर्माण करती है। इसके दो प्रमुख भाग हैं। पहला है कोंकण तट, गोवा से मंगलोर तक, गोवा से मंगलोर। फिर है मालाबार तट, मंगलोर से कन्याकुमारी तक। यहाँ अनेक लैंगून के लैंगून एवं पश्च जल मिलते हैं जिन्हें कयाल कहते हैं, जिन्हें कयाल कहते हैं, जैसे कि अष्टमुडी एवं बेम्बानल झील। पूर्वी तटीय मैदान, पूर्वी तटीय मैदान इसका विस्तार उड़ीसा, आंध्र प्रदेश और तमिलनाडु के तट के सहारे है। इसके दो प्रमुख भाग हैं। उत्तरी सरकार तट, हुगली एवं कृष्णा नदियों के डेल्टा के मध्य विस्तृत यह तट एक उन्मग्न तट है। चिल्का झील एक प्रमुख लैंगून झील का उदाहरण है। आगे कोरोमंडल तट, यह तट कृष्णा डेल्टा से कन्याकुमारी तक विस्तृत है। यह लैंगून अनुपस्थित होता है। आगे है द्वीप समूह। भारत में दो सौ सैंतालीस द्वीप सम्मिलित हैं, जो कि बंगाल की खाड़ी में 204 और अरब सागर में 43 द्वीप है। बंगाल की खाड़ी के द्वीप में पहला है अंडमान एवं निकोबार द्वीप समूह। ये द्वीप समूह 10 डिग्री चैनल द्वारा पृथक है। छोटा नागपुर एवं कार निकोबार भारत का दक्षिणतम बिंदु इंदिरा पॉइंट ग्रेट निकोबार में स्थित है। डंकन पास छोटा नागपुर और बड़ा अंडमान के बीच स्थित है। यहाँ पर नारकोडम एक सुसुप्त और वेरन द्वीप एक सक्रिय ज्वालामुखी है। सैडल चोटी, सैडल चोटी जिसकी ऊंचाई 732 है, अंडमान द्वीप की सर्वोच्च चोटी है। सैडल द्वीप अंडमान द्वीप की सर्वोच्च चोटी है। लैंडफॉल, लैंडफॉल द्वीप अंडमान निकोबार द्वीप समूह का सबसे उत्तरी द्वीप है। यह म्यांमार से कोको जलमार्ग द्वीप द्वारा अलग होता है।
मध्य अंडमान निकोबार का सबसे बड़ा द्वीप है। मध्य अंडमान जो है अंडमान निकोबार का सबसे बड़ा द्वीप है। दक्षिणी अंडमान के इस द्वीप समूह की राजधानी पोर्ट ब्लेयर स्थित है। आगे अरब सागरीय द्वीप लक्षद्वीप। अरब सागरीय द्वीपों में लक्षद्वीप समूह 36 द्वीप है, जो प्रवाल द्वीप का उदाहरण है। इसका क्षेत्रफल 108 वर्ग किलोमीटर है। इनके, इनमें केवल 10 द्वीप आबाद है। अंद्रोत द्वीप लक्षद्वीप का सबसे बड़ा द्वीप है। लक्षद्वीप की राजधानी कावारती कावारती द्वीप पर स्थित है। मिनिकॉय दक्षिणतम द्वीप है जो कि शेष द्वीपों से 9 डिग्री चैनल से पृथक होता है। मिनिकॉय द्वीप 8 डिग्री चैनल द्वारा मालदीव से अलग होता है। सबसे उत्तर में स्थित द्वीप समूह अमीन द्वीप है, जो द्वीप मत्स्योत्पादन एवं पर्यटन के लिए विख्यात है। अब आगे है अपतटीय द्वीप। भारत के कई अपतटीय द्वीप हैं, जिसमें पश्चिमी तटीय द्वीप में पीरम भैसल ये कठियावाड़, खाडियावेट और अलियावेट ये नर्मदा और तापी के मुहाने पर है। एलिफेंटा, सालसेंट, बूचड़ ये मुंबई के निकट है। पूर्वी तटीय द्वीप में न्यूमूर और गंगा सागर गंगा डेल्टा पे है। पाम्बन और क्रोकोडाइट ये मन्नार की खाड़ी पे है और व्हीलर ये महानदी ब्रह्मानी के मुहाने पर है। अब आगे एक्सरसाइज है भारत की नदियाँ। आगे है भारत की नदियाँ, काफ़ी इंपॉर्टेंट है ये। भारत में नदियों को दो भागों में बांटा जा सकता है। भारत की नदियों को दो भागों में बांटा जा सकता है। एक तो है हिमालयी अपवाह नदी तंत्र और दूसरा है प्रायद्वीपीय अपवाह नदी तंत्र। या यूँ कह लें तो ये हो गया उत्तर भारत की नदियाँ, नॉर्थ का इंडिया, और नीचे हो गया दक्षिण भारत की इंडिया, ठीक ना। दक्षिण भारत के इंडिया, इसको प्रायद्वीपीय नदियाँ, और ऊपर जो नदियाँ हैं उसे हम कहते हैं हिमालयी अपवाह के नदी तंत्र। तो पहला है हिमालयी अपवाह के नदी तंत्र, जिसमें पहला है सिंधु तंत्र। सिंधु एवं उसकी सहायक नदियां, जिसमें झेलम, चिनाब, रावी, ब्यास, सतलज, जास्कर, गोमल, द्रास, सियोक, सिगार, कुर्रम, काबुल एवं गिलगिट, जिसमें कुछ काफ़ी महत्वपूर्ण है, पूछा जाएगा कि इसमें से कौन सी नदियां सिंधु तंत्र से संबंधित नहीं है या है, तो झेलम, चिनाब, रावी, ब्यास, सतलज, इसको बिल्कुल याद रखिएगा। सिंधु तिब्बत में मान सरोवर झील के निकट चेमांगयंगडुंग ग्लेशियर से निकलती है। सिंधु तिब्बत में मानसरोवर झील के निकट चेमायंगडुंग ग्लेशियर से निकलती है। कहाँ से? मानसरोवर झील से निकलती है। सिंधु कराची के पूर्व अरब सागर में गिरती है। सिंधु कराची के पूर्व अरब सागर में गिरती है। हिंदू सिंधु में बाईं तरफ से मिलने वाली सहयोगी नदियों में सतलज, ब्यास, रावी, चेनाब, झेलम, ये सारी नदियां मिला के पंचनद कहलाती है। पांच नदियां हैं, सतलज, ब्यास, रावी, चेनाब और झेलम। ये क्या है? पंचनद नदियां। रिपीट कीजिए, सतलज, ब्यास, रावी, चेनाब, झेलम, ये क्या हुआ? पंचनद, यानी पांच नदियां।
सिंधु में दाईं तरफ से मिलने वाली सहयोगी नदियां श्योक, काबुल, कुर्रम, गोमल, झेलम। झेलम यह पीर पंचाल पर्वत में स्थित शेषनाग झील से निकलकर वुल्लर झील में मिलती है। झेलम तथा रावी पाकिस्तान में चिनाब नदी में मिल जाती है। झेलम तथा रावी पाकिस्तान में जाकर वो चिनाब से मिल जाती है। चिनाब यह सिंधु की सहायक नदी है जो हिमाचल प्रदेश में चंद्रभागा कहलाती है। चिनाब नदी को हिमाचल प्रदेश में चंद्रभागा कहा जाता है क्योंकि उसका आकार चंद्रमा जैसा होता है, ठीक ना। यह हिमाचल के लाहौल जिले में बारह लापचला दर्रे के निकट से निकलती है। आगे है रावी नदी, इसका उद्गम कागडा के पास रोहतांग दर्रे के निकट होता है। कागडा के पास रोहतांग दर्रे के निकट होता है। इसी के निकट ब्यास कुंड से ब्यास नदी भी निकलती है। इनकी घाटी को कुल्लू घाटी कहा जाता है। इनकी घाटी को कुल्लू घाटी कहते हैं। आगे है ब्यास, सतलज की सहायक नदी है। ब्यास जो है वो सतलज की सहायक नदी है। सतलज नदी यह मानसरोवर झील के पास राकस ताल से निकलती है। सतलज नदी मानसरोवर झील के पास राकस ताल से निकलती है। स्फीति इसकी सहायक नदी है। भाखड़ा नागल बांध सतलज पर स्थित है। भाखड़ा नागल बांध सतलज नदी पर स्थित है। अब है गंगा नदी तंत्र। गंगा गंगा उत्तराखंड के उत्तरकाशी जिले से गौमुख के निकट गंगोत्री हिमानी से निकलती, जहां इसे भागीरथी कहा जाता है। भागीरथी पहली बार मैदानी इलाकों में गंगा का प्रवेश हरिद्वार के पास होता है। पहली बार गंगा का प्रवेश मैदानी इलाकों में कहाँ होता है? हरिद्वार में। गंगा के बाएं से मिलने वाली सहायक नदियां जो कि पश्चिम से पूरब की ओर रामगंगा, मतलब बाएं से मतलब पश्चिम से पूरब की तरफ ऐसा, ठीक ना। ये कौन कौन सा है? रामगंगा, वरुणा, गोमती, घाघरा, गंडक, बूढ़ी गंडक, कोसी और महानंदा है। जबकि दाएं से मिलने वाली नदियां यमुना, टोंस, सोन, जो नीचे की तरफ से मिलती है। ये हो गया दायां और ये हो गया बायां। बांग्लादेश में गंगा को पद्मा कहा जाता है। बांग्लादेश में गंगा को पद्मा कहते हैं, जहां वो बंगाल की खाड़ी में मिल जाती है। यमुना, इसका उद, इसका उद्गम बांदेलपुच के पश्चिम ढाल पर यमुनोत्री हिमानी यानी उत्तराखंड में होता है। यह इलाहाबाद में गंगा से मिलती है। इसकी मुख्य सहायक नदियां चंबल, केन, सिंध और बेतवा है। चंबल, केन, सिंध और बेतवा। चंबल यह विंध्य पर्वत से माऊ के पास निकलती है और इटावा में यमुना से मिलती है। बनास इसकी मुख्य सहायक नदियां हैं। बनास इसकी मुख्य सहायक नदियां हैं। यह नदी अवनालिका अपरदन के लिए प्रसिद्ध है और उत्खान भूमि के क्षेत्र कहलाता है, उत्खान भूमि का क्षेत्र कहलाता है। इसके बाद है सोन, यह अमरकंटक से निकलकर पटना के पास गंगा में मिलती है। सोन अमरकंटक से निकलकर पटना के पास गंगा में मिलती है। फिर है रामगंगा, यह कुमायूं हिमालय से निकलकर कन्नौज के पास गंगा में मिलती है। मैंने नदी सिस्टम के बारे में एक अच्छा सा वीडियो बनाया हुआ है पूरा, मतलब जो इमेज इमेज के साथ होता है, तो उसको देखिएगा बहुत अच्छे से। मैं लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दूंगा। कन्नौज के पास गंगा में मिलती हो गया। आगे घाघरा, इसके ऊपरी हिस्से को करनाली कहते हैं। घाघरा इसके ऊपरी हिस्से को करनाली कहते हैं। यह छपरा के पास गंगा में मिलती है। गंगा में यह छपरा के पास मिलता है घाघरा। आगे गंडक, यह नेपाल चीन सीमा के पास हिमालय से निकलकर सोनपुर के पास गंगा में मिलती है। कोसी, यह मुख्य धारा अरुण, गोसा, इनाथ के उत्तर से निकलता है। यह बिहार के खगड़िया के पास गंगा में मिलता है। बार बार मार्ग बदलने के कारण एवं बाढ़ के कारण इसे बिहार का शोक कहा जाता है, सैरो ऑफ बिहार। आगे है ब्रह्मपुत्र तंत्र। ब्रह्मपुत्र, इसका उद्गम मानसरोवर झील के निकट चेमायुंगडुंग हिमनद से हुआ है। तिब्बत में इसे सांगपो कहा जाता है। यह भारत के नामचा बारवा चोटी को काटकर प्रवेश करती है, जहां इसे दिहांग कहते हैं, दिहांग। सादिया नहर, सादिया नगर को दो सहायक नदियां दिबांग और लोहित के मिलने के बाद इसका नाम ब्रह्मपुत्र ब्रह्मपुत्र पड़ता है। और जो दिबांग और लोहित जो नदी द्वीप बनाता है इस टाइप का, वो दुनिया का सबसे बड़ा नदी द्वीप होता है, वो माजुली द्वीप यहाँ पे लिखा भी है। दुनिया का सबसे बड़ा नदी द्वीप जो है वो माजुली द्वीप इसी नदी पर बना है, यही लोहित और दिबांग नदी मिलकर बनाता है। ब्रह्मपुत्र की सहायक नदियाँ सुबनसिरी, धनसिरी, तीस्ता और मानस है। यह बांग्लादेश में पद्मा में मिल जाती है, जहाँ इसे जमुना कहा जाता है, जमुना। प्रायद्वीपीय अपवाह की नदी तंत्र, प्रायद्वीपीय अब हो गया साउथ इंडिया में, दक्षिण भारत की। प्रायद्वीपीय नदियाँ हिमालय की नदियों की अपेक्षा अधिक पुरानी है। ये अपने आधार तल को प्राप्त कर चुकी है, जिससे इसका ढाल अत्यंत मंद है। ये नदियाँ दो भाग में बांटी गई है। बंगाल की खाड़ी में गिरने वाली नदियाँ, जिसके महानदी है, यह छत्तीसगढ़ के सिंहवा श्रेणी से निकलकर ओडिशा में डेल्टा बनाते हुए बंगाल की खाड़ी में गिरती है। महानदी यह छत्तीसगढ़ के सिहावा श्रेणी से निकलकर ओडिशा में डेल्टा बनाते हुए बंगाल की खाड़ी में गिरती है। इसकी सहायक नदियाँ जोंक, शिवनाथ व तेल आदि है। आगे है गोदावरी। गोदावरी भारत, गोदावरी प्रायद्वीपीय भारत की सबसे लंबी नदी है, जिसकी लंबाई चौदह सौ पैंसठ है। और वैसे कौन सा है? गंगा पच्चीस सौ पच्चीस किलोमीटर है।
यह पश्चिमी घाट की नासिक की पहाड़ियों के त्र्यंबकम से निकलती है। इसे दक्षिण गंगा या वृद्ध गंगा भी कहा जाता है। दक्षिण भारत की गंगा कौन सा हो गया? गोदावरी। इसकी प्रमुख सहायक नदियां प्राणहिता, पूर्णा, पेनगंगा, वर्धा, वेनगंगा, इंद्रावती और मंजरा है। ब्राह्मणी, वैतरणी और स्वर्णरेखा अब आगे दिया गया है। ब्राह्मणी व स्वर्णरेखा छोटा नागपुर पठार पर रांची से निकलती है, जिसे वैतरणी उड़ीसा में क्योंझार पठार से निकलती है। कोयला एवं शंख नदी पर, कोयल एवं शंख नदी पर आपस में मिलती है, तभी इसे ब्राह्मणी नदी कहा जाता है। अब है कृष्णा। यह प्रायद्वीपीय भारत की दूसरी बड़ी नदी है जो महाबलेश्वर के निकट निकलती है। कृष्णा। इसकी प्रमुख सहायक नदियां कोयना, येरला, वरना, पेंचगंगा, दूधगंगा, घाट प्रभा, भीमा, तुंगभद्रा एवं मूसी है। कृष्णा की सहायक नदियां। तुंगभद्रा की सहायक नदी हागड़ी भी है। तुंगभद्रा की सहायक नदी हागड़ी है। आगे कावेरी। यह कर्नाटक के कुर्ग जिले में ब्रह्मगिरी से निकलती है। यह कर्नाटक के कुर्ग जिले से ब्रह्मगिरी से निकलती है। इसकी घाटी में ग्रीष्मकालीन एवं शीतकालीन दोनों मानसून पाए जाते हैं, जिससे इसमें वर्ष भर जल लगा रहता है। इसकी प्रमुख सहायक नदियां हैं हेमावती, लोकपावनी, अमरावती, लक्ष्मण तीर्था, सुवर्णावती आदि। यह शिव समुद्रम नामक जलप्रपात बनाती है। यह शिव समुद्रम नामक जलप्रपात बनाती है। कावेरी एवं कृष्णा के बीच पेन्नार नदी का बेसिन है। पेन्नार नदी का बेसिन। अब है अरब सागर में गिरने वाली नदियां। अरब सागर में गिरने वाली नदियां। नर्मदा, इसका उद्गम मैकाल पर्वत की अमरकंटक चोटी है। इसका उद्गम मैकाल पर्वत की अमरकंटक चोटी है। अरब सागर में गिरने वाली प्रायद्वीपीय भारत की यह सबसे बड़ी नदी है। विंध्याचल एवं सतपुड़ा के बीच यह एक भ्रंश घाटी से होकर गुजरती है। विंध्याचल एवं सतपुड़ा के बीच यह एक भ्रंश घाटी से होकर गुजरती है। जबलपुर के पास यह धुआंधार जलप्रपात भी बनाती है। जबलपुर के पास यह धुआंधार जलप्रपात भी बनाती है। खाड़ी में गिरने से पहले यह ज्वार उन्मुक्त बनाती है। ज्वार उन्मुक्त। नर्मदा की प्रमुख सहायक नदियां तवा, दुधी, शंकर, हिरन, ओरसन, कोनार, माचल है। तवा, दुग्धी, शंकर, हिरन, ओरसन, कोनार, माचल। आगे है तापी या ताप्ती। यह मध्य प्रदेश के बैतूल जिले के मुलताई नामक स्थान पर के पास सतपुड़ा श्रेणी से निकलती है। सतपुड़ा श्रेणी से, सतपुड़ा एवं अजंता के बीच यह भ्रंश घाटी का निर्माण करती है। कौन? तापी। पूर्णा इसकी प्रमुख सहायक नदी है, पूर्णा। अब है साबरमती। राजस्थान के मेवाड़ की पहाड़ियों से निकलकर यह खंभत की खाड़ी में गिरती है। साबरमती जो है वो राजस्थान के मेवाड़ की पहाड़ी से निकलकर खंभत की खाड़ी में गिरती है। आगे आता है माही। यह मध्य प्रदेश में विंध्य की चोटी से निकलकर खंभत की खाड़ी में गिरती है। यह मध्य प्रदेश में विंध्य की चोटी से निकलकर खंभत की खाड़ी में गिरती है।
सोम एवं जाखम इसकी प्रमुख सहायक नदियां हैं। सोम एवं जाखम इसकी प्रमुख सहायक नदियां हैं। आगे है घाघर, यह शिवालिक पहाड़ियों में शिमला के पास निकलती है। शिवालिक पहाड़ियों में शिमला के पास निकलती है। हनुमानगढ़ जो राजस्थान के पास है वो भटनेर में मरुस्थल में विलीन हो जाता है। आगे है लूनी, यह अजमेर में अरावली के नाग पर्वत से निकलकर कच्छ के रण में दलदल में विलुप्त हो जाता है। सरस्वती, जवाई, सुखरी, लीलडी इसकी प्रमुख सहायक नदियां हैं। इसे भारत की लवण नदी भी कहते हैं, लवण नदी। अब है अन्य नदियां, गुजरात जिसमें सतरंजी और भादर है, गोवा मंडोवी, जुआरी, राचोल, कर्नाटक में काली नदी, वेडती, गंगावेला, शरावती और नेत्रावती, केरल में भरत पूजा, पेरियार, पाम्बा। प्रमुख नदियों की लंबाई दिया गया है। ब्रह्मपुत्र उनतीस सौ, गंगा का पच्चीस पच्चीस, यहाँ पे ब्रह्मपुत्र सबसे लंबी है पर भारत में आ, गंगा पच्चीस पच्चीस, यमुना का तेरह सौ पचासी, चंबल का नौ सौ पैंसठ, घाघरा एक हज़ार अस्सी, कोसी का सात सौ तीस। आप जिस राज्य से बिलोंग करते हैं उस राज्य का एग्जैक्ट याद रखिएगा, बहुत इंपॉर्टेंट हो जाता है। यहाँ पे देखिए सिंधु का कुल लंबाई अगर बात करें तो सबसे अधिक है, अट्ठाईस सौ अस्सी है, गंगा से लंबी है, लेकिन इसका कुछ पार्ट जो है वो कहाँ हो जाता है, आ, पाकिस्तान में हो जाता है, ठीक ना। तो इसीलिए भारत सबसे लंबी नदियाँ गंगा होती है। सतलज पंद्रह सौ, झेलम ग्यारह सौ अस्सी, महानदी आठ सौ अंठावन, गोदावरी चौदह सौ पैंसठ, कृष्णा सत्रह चौदह सौ, कावेरी आठ सौ, नर्मदा तेरह सौ बारह और तापी सात सौ तीस किलोमीटर। भारत की प्रमुख झील विवर्तनिक झील, कश्मीर के वुल्लर झील, तुलबुल परियोजना इसी पर है। कश्मीर का वुल्लर झील विवर्तन झील यहीं पे है। ज्वालामुखी क्रिया से निर्मित झील महाराष्ट्र के बुल्ढाना जिले में लोनार झील, लोनार झील महाराष्ट्र जो ज्वालामुखी क्रिया से है। आगे लैंगून या अनूप झील जिसमें चिल्का झील उड़ीसा वाला, पुलिकट झील तमिलनाडु, कोलेरू झील आंध्र प्रदेश और अष्टमुडी झील केरल। चिल्का ओडिशा, पुलिकट तमिलनाडु, कोलेरू आंध्र प्रदेश और अष्टमुडी केरल। हिमानी द्वारा निर्मित झील जिसमें कुमायूं हिमालय के अधिकांश झील जैसे कि राकसताल, नैनीताल, भूमिताल, पूनाताल, मालवा ताल आदि कुमायूं हिमालय में आता है। वायु द्वारा निर्मित झील राजस्थान का सांभर, डिडवाना, पंचभद्रा, लूनकारनसर आदि। अन्य झील में दिया गया लोकटक मणिपुर, बेम्बानाड केरल, डल झील मानसबल, शेषनाग, अनंतनाग ये जम्मू कश्मीर में है। उदय सागर, पिछोला, फतेह सागर, जयसमंद, राजसमंद ये राजस्थान में। हुसैन सागर आंध्र प्रदेश तेलंगाना में। आगे है भारत का प्रमुख जलप्रपात।
आगे दिया है भारत की प्रमुख जलप्रपात, जिसमें शिव समुद्रम ये कावेरी पर, शिव समुद्रम कावेरी, जोग या गोरसप्पा ये सारावती नदी पर, सारावती, गोकेक, गोकेक नदी पर, कृष्णा की सहायक नदी है गोकेक, येना ये नर्मदा महाबलेश्वर के पास, येना, चुलिया चंबल नदी पर, चुलिया, पाइकारा नीलगिरी की पर्वतीय क्षेत्र पाइकारा, धुआंधार नर्मदा पर, धुआंधार नर्मदा, मधार नर्मदा पर, मधार, पुसाना चंबल, पुनासा चंबल, कपिलधारा नर्मदा पर, कपिलधारा, हुंडरू स्वर्णरेखा, हुंडरू स्वर्णरेखा, चित्रकूट इंद्रावती यह भारत का नियाग्रा जलप्रपात भी इंद्रावती नदी पर ही है। गगनचुक्की कावेरी पर और भार चुक्की ये भी कावेरी पर, गगनचुक्की और भार चुक्की। अब कुछ प्रमुख तथ्य दिया है कि भारत का सबसे ऊंचा झरना कुची कला ये सुमोंग कर्नाटक में है, कुची कला। उज्जैन बसा है सिपरा नदी के किनारे, उज्जैन सिपरा नदी के किनारे बसा है। किस नदी को नेपाल में शालिग्राम एवं मैदानों में नारायणी कहा जाता है? गंडक, गंडक। मानसरोवर झील से निकलने वाली प्रमुख नदियां सिंधु, सतलज, ब्रह्मपुत्र, सिंधु, सतलज और ब्रह्मपुत्र। भागीरथी एवं अलकनंदा कहाँ मिलकर गंगा बनाती है? देवप्रयाग, देवप्रयाग। गोखुर झील पाई जाती है उत्तर भारत के मैदानी इलाकों में, उत्तर भारत के मैदानी इलाकों में। हरिके बाराज से निकलने वाली नहर है इंदिरा गांधी नहर, इंदिरा गांधी नहर। जल प्रवाह के आपतन का माप है क्यूसेक, क्यूसेक। गंगा किस प्रकार की नदी है? पूर्वानुवर्ती, पूरब की तरफ बहती है। भारत का सबसे बड़ा अपवाह तंत्र गंगा नदी तंत्र, गंगा नदी तंत्र। सरदार सरोवर परियोजना नर्मदा पर स्थित है, नर्मदा। सिंधु नदी घाटी के किस राज्य से गुजरती है? लेह, जम्मू कश्मीर से। उड़ीसा का शोक कहा जाता है ब्राह्मणी नदी, ब्राह्मणी। गोदावरी का विस्तार किन राज्यों में हुआ है? महाराष्ट्र, छत्तीसगढ़, मध्य प्रदेश और आंध्र प्रदेश। गोदावरी नदी महाराष्ट्र, छत्तीसगढ़, मध्य प्रदेश और आंध्र प्रदेश। अब आगे जो अपना एक्सरसाइज है वो है भारत की जलवायु, भारत की जलवायु। एक विशाल क्षेत्र में लंबे समय अवधि में मौसम की अवस्थाओं तथा विविधताओं का कुल योग ही जलवायु कहलाता है। याद रखिएगा लंबे समय तक, लेकिन मौसम एक विशेष समय में एक क्षेत्र के वायुमंडल की अवस्था को बताता है। मौसम क्षणिक काल का होता है, जबकि जो जलवायु होता है वो लंबे समय अवधि का होता है। किसी भी क्षेत्र की जलवायु को नियंत्रित करने वाले छह प्रमुख कारक हैं अक्षांश, ऊंचाई, वायु दाब, पवन तंत्र, समुद्र से दूरी, महासागरीय धाराएं एवं उच्चावच लक्षण। पहला दिया गया इसमें मानसून। मानसून शब्द की व्युत्पत्ति अरबी शब्द मेसिम से हुई है, जिसका शाब्दिक अर्थ है मौसम। मानसून का अर्थ एक वर्ष के दौरान वायु की दिशा में ऋतु के अनुसार परिवर्तन है। मानसून की उत्पत्ति। मानसून की प्रक्रिया को समझने के लिए निम्नलिखित महत्वपूर्ण बिंदु है, जिसे कि पहला है तापीय संकल्पना। तापीय संकल्पना स्थल एवं जल के गर्म एवं ठंडे होने की विभेदरी प्रक्रिया के कारण भारत के स्थल भाग पर निम्न दाब का क्षेत्र उत्पन्न होता है, जबकि इसके आसपास के समुद्रों के ऊपर उच्च दाब का क्षेत्र बनता है। दूसरा है गतिक संकल्पना। फ्लोन के अनुसार ग्रीष्म ऋतु के दिनों में ग्रीष्म ऋतु के दिनों में अंतः उष्णकटिबंधीय अभिसरण क्षेत्र में स्थित गंगा के मैदान की ओर खिसक जाती है। यह विषुवतीय गर्त है जो प्रायः विषुवतीय वृत्त से पाँच डिग्री उत्तर में स्थित होता है। इसे मानसून ऋतु में मानसून गर्त के नाम से भी जाना जाता है। अब अंतः उष्णकटिबंधीय अभिसारण क्षेत्र, ये विषुवतीय अक्षांशों में विस्तृत गर्त एवं निम्न दाब का क्षेत्र होता है। यहीं पर उत्तर पूर्वी तथा दक्षिण पूर्वी व्यापारिक पवनें आपस में मिलती है। यह अभिसारण क्षेत्र विषुवत वृत्त के लगभग समानांतर होता है, लेकिन सूर्य के आभासी गति के साथ साथ यह उत्तर या दक्षिण की ओर खिसकता है। सूर्य के उत्तरायण होने पर उत्तरी अभिसारण सीमा 30 डिग्री उत्तर अक्षांश तक विस्तृत हो जाता है। इस स्थानांतरण के कारण भारतीय उपमहाद्वीप का अधिकांश भाग विषुवतीय पछुआ पवनों के प्रभाव में आ जाता है, जो दक्षिण पश्चिमी मानसून कहलाता है। दक्षिण पश्चिमी मानसून। शीत ऋतु में वायु दाब एवं पवन पेटियां दक्षिण की ओर स्थानांतरित हो जाती है, जिससे इस प्रदेश में उत्तर पूर्वी व्यापारिक पवनें स्थापित हो जाती है। इसे उत्तर पूर्वी मानसून कहा जाता है। आगे है जेट धारा सिद्धांत। जेट धारा क्या होता है? ये एक सरंगी पट्टी में स्थित क्षोभ मंडल में 12000 मीटर से अधिक ऊंचाई वाली पश्चिमी हवाएं होती है, जिसकी गति गर्मी में 110 किलोमीटर प्रति घंटा और सर्दी में एक सौ चौरासी किलोमीटर प्रति घंटा होती है। बहुत सी अलग अलग जेट धाराएं की पहचान की गई है। उनमें सबसे स्थिर मध्य अक्षांशीय और उपोष्ण कटिबंधीय जेट धाराएं हैं। शीत ऋतु में हिमालय और तिब्बत के पठार के द्वारा उपस्थित अवरोध के कारण जेट धारा दो शाखाओं में बट जाता है। उत्तरी शाखा हिमालय तथा तिब्बत के पठार के उत्तर में तथा दक्षिण शाखा इनके दक्षिण में बहती है। जेट धारा के दक्षिण में अफगानिस्तान तथा उत्तर पश्चिमी पाकिस्तान के ऊपर निर्मित उच्च दाब के कारण उत्तर पश्चिमी भारत की ऊपर वायु नीचे बैठती है। ग्रीष्म ऋतु में ध्रुवों के ऊपर धरातलीय दबाव दाब छीन पड़ जाता है तथा ऊपरी वायुमंडलीय परिध्रुवीय भंवर उत्तर की ओर खिसक जाती है। जेट धारा के तिब्बत के पठार के उत्तर की ओर खिसकने से उपमहाद्वीप के उत्तरी तथा उत्तरी पश्चिम भागों के ऊपर मुक्त धारा प्रवाह के वक्र का उत्क्रमण हो जाता है। उत्तरी ईरान एवं अफगानिस्तान के ऊपर एक गत्यात्मक गर्त विकसित हो जाता है जो पहले से धरातल पर स्थापित तापीय गर्त के ऊपर स्थित होता है। यह परिघटना एक ट्रिगर के साथ कार्य करती है जिससे मानसून का विस्फोट होता है, बर्स्ट ऑफ मानसून। आगे महासागरीय राशियाँ। महासागरीय राशियाँ जब दक्षिण प्रशांत महासागर के उष्णकटिबंधीय पूर्वी भाग में उच्च दाब होता है तो हिंद महासागर के उष्णकटिबंधीय पूर्वी भाग में निम्न दाब होता है, लेकिन कुछ विशेष वर्षों में वायुदाब की स्थिति विपरीत हो जाती है। दाब की अवस्था में इस नियत कालिक परिवर्तन को दक्षिणी दोलन कहा जाता है, साउथर्न ऑक्सीलेशन। दाब की अवस्था का संबंध एल नीनो से है। दाब की अवस्था का संबंध एल नीनो से है, इसीलिए इस परिघटना को एंसो यानी एल नीनो दक्षिणी दोलन, एनसीसो दक्षिणी दोलन यानी एल नीनो साउथर्न ऑक्सीलेशन कहा जाता है। अब दूसरा होता है एल नीनो, ये था एल नीनो, ये है एल नीनो, मतलब ये दो टाइप का होता है। ठंडी पेरू जलधारा के स्थान पर अस्थायी तौर पर गर्म जलधारा के विकास से एल नीनो कहते हैं। यह एक स्पेनिश शब्द है जिसका अर्थ होता है बच्चा, जो कि बेबी क्राइस्ट को व्यक्त करता है, क्योंकि यह धारा क्रिसमस के समय बहना शुरू होता है। आगे है ला नीना। अच्छा, ये तो ऊपर वाला एल नीना था, ये है ला नीना, ठीक ना। ला नीना एल नीनो के विपरीत घटना है। यह पूरब और मध्यवर्ती प्रशांत महासागर का जल सामान्य से अधिक ठंडा होता है, सामान्य से अधिक ठंडा होगा ला नीना का। मौसम की धाराएं। भारतीय मौसम विभाग ने वर्ष को चार ऋतुओं में बांटा है। पहला है शीत ऋतु, ये मध्य दिसंबर से लेकर मध्य मार्च तक आता है। उष्ण ऋतु जिसको ग्रीष्म ऋतु कहते हैं, मध्य मार्च से लेकर मई तक। आर्द्र यानी वर्षा ऋतु जून से सितंबर, और लौटते हुए मानसून की ऋतु अक्टूबर से मध्य दिसंबर तक। पहला है शीत ऋतु से शुरू है। भूमध्य भारत, भूमध्य भाग क्षेत्रों में उत्पन्न विक्षोभों के कारण उत्तर भारत में हल्की वर्षा होती है। साथ ही कश्मीर एवं हिमालय के पहाड़ी, हिमालय में भारी हिमपात भी होता है। भूमध्य भाग क्षेत्रों में उत्पन्न विक्षोभों के कारण उत्तर भारत में हल्की वर्षा होती है, साथ ही कश्मीर एवं हिमालय में भारी हिमपात भी होता है। उत्तर पूर्वी मानसून के कारण शीत ऋतु में तमिलनाडु के कोरोमंडल तट पर भी वर्षा होता है। दूसरा है ग्रीष्म ऋतु। ग्रीष्म ऋतु में दाब एवं पवन संचार अस्थिर होता है। इस समय देश के विभिन्न भागों में स्थानीय पवन बहती है, जैसे कि लू, ये उत्तरी मैदान में शुष्क गर्म हवाएं हैं, लू। नॉर्वेस्टर या काल बैसाखी, पश्चिम बंगाल एवं असम में गरज के साथ वर्षा होगा। मैंगो सावर यानी आम्र वर्षा, दक्षिण भारत में पूर्व मानसून वर्षा जिससे आम जल्दी पक जाते हैं। चेरी ब्लॉसम, कर्नाटक में कर, कर्नाटक में वर्षा जो कि कॉफ़ी की खेती के लिए लाभदायक होता है, चेरी ब्लॉसम।
आगे है वर्षा ऋतु। प्रायद्वीप की आकृति के कारण मानसूनी पवनें दो भागों में बट जाती है। पहला है अरब सागरीय शाखा, इसकी एक शाखा पश्चिमी घाट से टकराकर वहां भारी वर्षा करवाती है तथा दूसरी शाखा सौराष्ट्र एवं कच्छ के तटों को पार करके पश्चिमी राजस्थान एवं अरावली के ऊपर पंजाब और हरियाणा तक पहुंच जाती है। दूसरा है बंगाल की खाड़ी की शाखा, यह म्यांमार के अराकन तट से टकराकर ग्यारह खासी के मुख्य मार्ग में प्रवेश कर दिया, सब मेघालय में हो गया। चेरापूंजी तथा मानसीराम में जो अधिकतम वर्षा होती है वो इसी से होती है, मानसीराम मतलब यहाँ मेघालय में ही। लौटते हुए मानसून की ऋतु सितंबर के अंत और सूर्य दक्षिण की ओर बढ़ने, बढ़ना आरंभ कर देता है, जिससे उत्तर पश्चिमी भारत का निम्न दाब का क्षेत्र कमजोर होने लगता है। दक्षिण पश्चिमी मानसून अब लौटना प्रारंभ करता है। लौटते हुए मानसून से तमिलनाडु के तटवर्ती भागों में मतलब ठंडी के टाइम में भी क्या होता है, वर्षा हो जाता है। आगे कोपेन का जलवायु वर्गीकरण। कोपेन ने भारत के तीन जल, जलवायुीय प्रदेशों में बांटा है। पहला है शुष्क, आर्द्र शुष्क, शुष्क को बी, आर्द्र शुष्क को सी तथा डी और आर्द्र को ए। ये प्रदेश तापमान एवं वर्षा के मौसमी अंतरों के आधार पर पुनः और उपविभाज्य किए जाते हैं। जैसे जलवायु के प्रकार और क्षेत्र दिया गया है। ए डब्ल्यू यानी उष्ण कटिबंधीय सावना प्रकार, इसमें झारखंड, ओडिशा, आंध्र प्रदेश, महाराष्ट्र और छत्तीसगढ़ है। ए एम डब्ल्यू उष्ण कटिबंधीय मानसून जलवायु, मालाबार तट, कोंकण तट और गोवा के दक्षिणी हिस्से में। ए एस यानी ए तो उष्ण था, उष्ण कटिबंधीय आर्द्र जलवायु, तमिलनाडु का काराकोरम तट। बी एस एच आर्द्र शुष्क स्टेपी जलवायु, उत्तर पश्चिमी गुजरात, आंध्र प्रदेश, पूर्वी राजस्थान और हरियाणा के कुछ भाग में। उष्ण मरुस्थलीय प्रकार, राजस्थान का सुदूर पश्चिमी थार मरुस्थलीय भाग, उत्तरी गुजरात एवं हरियाणा का दक्षिणी भाग। आगे सी डब्ल्यू जी मध्य तापीय जलवायु गंगा के मैदान का किस्म, गंगा के मैदान, पूर्वी राजस्थान, उत्तरी मध्य प्रदेश, उत्तरी पूर्वी भारत का अधिकांश भाग। डी एफ सी शीत आर्द्र शीत ऋतु जलवायु, अरुणाचल प्रदेश, सिक्किम। ई यानी ध्रुवीय प्रकार की जलवायु, जम्मू और कश्मीर, हिमाचल प्रदेश और उत्तराखंड। ई टी यानी टुंड्रा जलवायु, यह है लद्दाख। आगे जो एक्सरसाइज है वो है प्राकृतिक वनस्पति। प्राकृतिक वनस्पति, प्राकृतिक वनस्पति का अर्थ है कि वनस्पति का वह भाग जो मनुष्य की सहायता के बिना अपने आप पैदा होता है तथा लंबे समय तक उस पर मानवीय प्रभाव नहीं पड़ता है, इसे अक्षत वनस्पति कहते हैं। भारत में निम्न प्रकार की प्राकृतिक वनस्पति पाई जाती है। इसमें पहला है उष्णकटिबंधीय सदाबहार वन, ये वन भारत के उन भागों में पाए जाते हैं जहां 200 सेंटीमीटर से अधिक वर्षा एवं उच्च तापमान 24 डिग्री सेल्सियस पाया जाता है। वृक्षों के पतझड़ का कोई निश्चित समय नहीं होता, अतः यह वन साल भर हरे भरे होते हैं, इसलिए इसे एवरग्रीन फॉरेस्ट या सदाबहार वन कहा जाता है। इन वनों में सर्वाधिक जैव विविधता पाई जाती है। ये वन पश्चिमी घाट के पूर्वी ढाल, लक्षद्वीप, अंडमान निकोबार द्वीप, असम के ऊपरी भाग तथा तमिलनाडु के तट तक सीमित है। इन वनों में व्यापारिक महत्व के वृक्ष एबोनी, आबूनस, महोगनी, रोजवुड, रबर और सिनकोना इसमें आता है। उष्णकटिबंधीय पर्णपाती वन। उष्णकटिबंधीय पर्णपाती वन ये भारत में सबसे बड़े भाग में फैले हुए वन हैं जो 100 से 200 सेंटीमीटर वर्षा वाले क्षेत्र में पाए जाते हैं। इन वनों में वृक्ष शुष्क ग्रीष्म ऋतु में 6 से 8 सप्ताह के लिए अपनी पत्तियां गिरा देते हैं, इसीलिए इसे पतझड़ वाले वन कहा जाता है। ये वन हिमालय के गिरिपद प्रदेश, झारखंड, पश्चिमी ओडिशा, उत्तराखंड तथा पश्चिमी घाट के पूर्वी ढालों में पाए जाते हैं। यहाँ पाए जाने वाले प्रमुख वृक्ष हैं सागवान, बांस, साल, शीशम, चंदन, कुसुम, अर्जुन तथा सहतूत। उष्णकटिबंधीय घास के मैदान। उष्णकटिबंधीय घास के मैदान ये घास के मैदान 50 से 100 सेंटीमीटर वर्षा वाले शुष्क मैदानी भागों में पाए जाते हैं। इस प्रकार की वनस्पति कर्नाटक, आंध्र प्रदेश, मध्य प्रदेश तथा छत्तीसगढ़ के पठारी भागों में पाया जाता है। शुष्क मरुस्थलीय कांटेदार वनस्पति। शुष्क मरुस्थलीय कांटेदार वनस्पति जिन क्षेत्रों में 50 सेंटीमीटर से कम वर्षा होती है वहाँ इस प्रकार की वनस्पति पाई जाती है। इन भागों में वन छोटे छोटे वृक्षों की कटीली झाड़ियों के रूप में होते हैं। भारत में ये वन राजस्थान, गुजरात, छत्तीसगढ़, उत्तर प्रदेश और हरियाणा के अर्धशुष्क भागों में पाए जाते हैं। यहाँ के प्रमुख वृक्ष हैं अकासिया, खजूर, यूफोरबिया, नागफनी, खेजरा आदि। डेल्टाई वन जिसे कहते हैं मैनग्रोव वन। यह वनस्पति तटवर्ती क्षेत्रों में जहाँ ज्वार भाटा आते हैं कि सबसे महत्वपूर्ण वनस्पति है। घने मैनग्रोव एक प्रकार की वनस्पति है जिसमें पौधे की जड़ें पानी में डूबी रहती है। गंगा, ब्रह्मपुत्र, महानदी, गोदावरी, कृष्णा, कावेरी नदियों में डेल्टा भाग में यह वनस्पति पाई जाती है। गंगा ब्रह्मपुत्र डेल्टा में सुंदरी वृक्ष पाए जाते हैं। यह क्षेत्र रॉयल बंगाल टाइगर के लिए प्रसिद्ध है। इन वनों में तार, कैसुरीनी, कैसुरीना, नारियल, क्योरा एवं एगोर के वृक्ष पाए जाते हैं। आगे पर्वतीय वन। ये वन हिमालयी पर्वत पर उगते हैं। ऊंचाई के साथ साथ प्राकृतिक वनस्पति में अंतर भी इसमें दिखाई देता है।
आगे ऊंचाई मीटर में दिया गया है, तो 1500 तक रहेगा सदाबहार और पतझड़। 1500 से लेकर 2500 मीटर ऊंचा शीतोष्ण कटिबंधीय पत्ती चौड़ी वाले, जिसमें कि ओक, देवदार, वर्च, मोपिल ये सब आता है। 2500 से 4500 मीटर वाले में कोणधारी वन, जिसमें कि फर, सुप्रस, चीर, सनोवर। 4500 से 4800 में टुंड्रा, जिसको अल्पाइन कहते हैं, घास, कोई और लिचेन। 4800 से ऊपर में हमेशा बर्फ ही जमा रहेगा। अब है भारत की मिट्टियाँ, जिस पे गाना भी है, मरजावा एक गाना नहीं मिट्टी को लेके, तो वही हम पढ़ेंगे मिट्टी। मिट्टियाँ भारतीय किसान की अमूल्य संपदा है। इस पर देश की संपूर्ण कृषि उत्पादन निर्भर करता है। मृदा के अध्ययन को मृदा विज्ञान कहते हैं। मृदा के अध्ययन को मृदा विज्ञान कहते हैं, यानी पेडोलॉजी। मृदा जनन एक जटिल तथा निरंतर चलने वाली प्रक्रिया है। मृदा का वर्गीकरण भारतीय कृषि अनुसंधान परिषद ने 1986 में देश के आठ प्रमुख मिट्टियों की पहचान की है। सबसे अधिक क्षेत्र में भारत में तो जलोढ़ मिट्टी तैंतालीस दशमलव चार जीरो प्रतिशत पर जलोढ़, फिर है काली मिट्टी पंद्रह परसेंट, लाल मिट्टी अठारह दशमलव छः जीरो परसेंट, लेटेराइट मिट्टी तीन दशमलव सात जीरो परसेंट, मरुस्थलीय चार परसेंट, पर्वतीय मृदा पाँच दशमलव पाँच जीरो, भूसर एवं भूरी मृदा हिम क्षेत्र में होता है एक दशमलव दो जीरो परसेंट। पहला है जलोढ़ मिट्टी, सबसे अधिक उपजाऊ भी अलूवियल सॉइल। जलोढ़ मिट्टियाँ विशाल मैदानी नर्मदा, तापी, महानदी, गोदावरी, कृष्णा, गोदावरी की घाटियों एवं केरल के तटवर्ती भागों में पाई जाती है। यह मिट्टी नदियों द्वारा अपरदित पदार्थों से निर्मित होती है। बाढ़ के मैदान की कांप को स्थानीय रूप में खादर कहा जाता है। यह पुरानी कांप जो अपरदन से अप्रभावित होती है उसे हम बागर कहते हैं। इसमें पोटास और कैल्शियम की प्रचुरता तथा नाइट्रोजन और ह्यूमस की कमी पाई जाती है। यह मिट्टी धान, गेहूं, तिलहन, गन्ना, दलहन आदि के लिए काफ़ी उत्तम होता है। इसके बाद है काली मिट्टी, ब्लैक सॉइल। काली मिट्टी का विकास महाराष्ट्र, पश्चिमी मध्य प्रदेश, गुजरात, राजस्थान, आंध्र प्रदेश, तमिलनाडु के दक्कन लावा के अपक्षीय से होता है। इन्हें स्थानीय रूप से रेंगूर या काली कपास मिट्टी भी कहते हैं। अंतर्राष्ट्रीय रूप से उष्णकटिबंधीय चर्नोजम कहा जाता है। ये मिट्टियाँ लोह तत्व, कैल्शियम, पोटास, एल्यूमिनियम तथा मैग्नीशियम कार्बोनेट से समृद्ध होता है, किंतु इनमें नाइट्रोजन, फास्फोरस तथा जैविक पदार्थों की कमी होती है। इस मिट्टी में नमी धारण करने की क्षमता अधिक होती है, जो गीली होने पर चिपचिपी एवं सूखने सूख जाने पर दरार उत्पन्न हो जाता है। इसमें उर्वरता अधिक पाई जाती है। यह मिट्टी कपास, तूर, तंबाकू, मोटे अनाज, अलसी आदि की खेती के लिए उपयुक्त होता है। आगे लाल मिट्टी। यह मिट्टी तमिलनाडु, कर्नाटक, महाराष्ट्र, आंध्र प्रदेश, ओडिशा और झारखंड में व्यापक क्षेत्र में, मतलब अधिक क्षेत्र में होता है। यह ग्रेनाइट एवं नीस चट्टानों के विखंडन एवं वियोजन से बनता होता है। इसका लाल रंग लोहे के ऑक्साइड की उपस्थिति के कारण होता है। इस मिट्टी में लोह तत्व एल्यूमिनियम अधिक होता है, किंतु जीवाश्म किंतु जीवांश पदार्थ नाइट्रोजन एवं फास्फोरस की कमी से पाई जाती है। ये अत्यधिक निक्षालित मिट्टियाँ होती है। ये अत्यधिक निक्षालित मिट्टियाँ होती है। यह बाजरे जैसी खाद्यान्न फसलों के लिए उपयुक्त होती है। यह बाजरे जैसी खाद्यान्न फसलों के लिए उपयुक्त होती है। आगे है लेटराइट मिट्टी, लेटेराइट। भारत की यह मिट्टी मेघालय पठार, पश्चिमी तथा पूर्वी घाट के क्षेत्रों में पाई जाती है। इनका स्वरूप ईंट जैसा होता है। भीगने पर यह कोमल एवं सूखने पर कठोर हो जाती है। ये मिट्टियाँ लोह एवं एल्यूमिनियम से समृद्धि होती है, किंतु इनमें नाइट्रोजन, पोटास, पोटासियम, चूना एवं जैविक पदार्थ की कमी होती है। इनकी उर्वरता कम होती है, किंतु उर्वरक के प्रयोग से इनमें काजू आदि फसलें उगाई जा सकती है। आगे अब दिया है पर्वतीय मिट्टियाँ। पर्वतीय मिट्टी यह मुख्यतः हिमालय, पश्चिमी घाट, पूर्वी घाट, प्रायद्वीपीय भारत की अन्य पर्वत श्रेणियां पाई जाती है। इनमें जीवांश की अधिकता एवं पोटास, फास्फोरस एवं चूना की कमी पाई जाती है। यह मिट्टी चाय, कहवा, मसाला आदि फसलों के उत्पादन के लिए प्रयुक्त होता है। इसके बाद है मरुस्थलीय मिट्टी, डेजर्ट सॉइल। मरुस्थलीय मिट्टी का विस्तार राजस्थान, सौराष्ट्र, कच्छ, हरियाणा के दक्षिणी पंजाब में है। यह बजरी युक्त मिट्टी है जिनमें नाइट्रोजन एवं जैविक पदार्थ की कमी एवं कैल्शियम कार्बोनेट से भिन्न मात्रा पाई जाती है। इनमें केवल मिलेट, बाजरा, ज्वार तथा मोटे अनाज ही उगाए जाते हैं। आगे पीट एवं दलदली मृदा मृदा। यह मृदा वर्षा ऋतु में जलमग्न होने वाले क्षेत्रों में पाई जाती है। यह मृदा वर्षा ऋतु में जलमग्न होने वाले क्षेत्रों में पाया जाता है। ये मिट्टियाँ काली, भारी एवं अत्यधिक अम्लीय होती है। यह धान की खेती के लिए उपयुक्त होता है। ये मिट्टियाँ केरल में मिलती है। आगे है लवणीय एवं क्षारीय मिट्टियाँ, सेलाइन और एल्कलाइन सॉइल। ये मिट्टियाँ पंजाब, हरियाणा, उत्तर प्रदेश तथा महाराष्ट्र के शुष्क भागों में पाई जाती है। ये रेह, कल्लर, ऊसर, राथर, थूर, चौपन आदि स्थानीय नामों में जानी जाती है। इसमें चावल, गेहूं, कपास, गन्ना, तंबाकू आदि फसलें उगाई जाती हैं। आगे हमारा एक्सरसाइज है भारत की कृषि। भारत की कृषि। भारत एक कृषि प्रधान देश है। यहाँ की 55% जनसंख्या अपनी आजीविका के लिए कृषि पर निर्भर है। दिया गया है भूमि उपयोग। देश का कुल भौगोलिक क्षेत्रफल बत्तीस लाख सतासी हजार दो सौ तिरसठ यानी कुल तीन सौ अट्ठाईस दशमलव तिहत्तर मिलियन हेक्टेयर में से तीन सौ पाँच दशमलव आठ एक मिलियन हेक्टेयर यानी कुल बिरानवे दशमलव आठ छः प्रतिशत जो है भूमि उपयोग के लिए है। नहीं तो और में क्या है, नदी है, पठार है, मतलब वो पहाड़ है, ये सब है। यहाँ पे दिया गया है कुल जिसमें खेती होता है, बोया गया तो छियालीस परसेंट, वन है बाईस दशमलव आठ नौ पे, गैर कृषि उपयोग के लिए आठ दशमलव छः, बंजर और जैसे रेगिस्तान टाइप का कहते हैं, बंजर टाइप का, ये दोनों। वर्तमान परती वैसे पड़ा हुआ है चार दशमलव आठ एक और अन्य में आता है सात दशमलव नौ, जो कुछ से कुछ अपना होगा उसमें।
अब राष्ट्रीय कृषि नीति 2000 काफ़ी इंपॉर्टेंट है। केंद्र सरकार ने इस नीति की घोषणा 28 जुलाई 2000 को की थी। इसमें अगले दो दशक के लिए कृषि क्षेत्र में 4% की वृद्धि का लक्ष्य रखा गया था। इस कृषि नीति का वर्णन इंद्रधनुषी क्रांति यानी रेनबो रिवॉल्यूशन के रूप में किया गया था। और हालांकि अभी 2022 चल रहा है, 2022 में कहा गया था किसानों की आय को दोगुना करने का लक्ष्य था। हरित क्रांति ये खाद्यान्न उत्पादन से है, श्वेत क्रांति दुग्ध उत्पादन से, पीली क्रांति तिलहन उत्पादन से, लाल क्रांति मांस मटर उत्पादन से, गुलाबी क्रांति झींगा उत्पादन, भूरी क्रांति गैर परंपरागत ऊर्जा से, गोल क्रांति आलू उत्पादन। आगे है रजत क्रांति अंडा मुर्गी उत्पादन से, सुनहरी क्रांति फल उत्पादन, ग्रे क्रांति उर्वरक क्रांति, खाद्यान्न ये श्रृंखला, ग्रे क्रांति उर्वरक क्रांति, खाद्यान्न श्रृंखला सब्जी फलों के सड़ने के लिए था खाद्यान्न क्रांति, फूड चेन। आगे भारत में क्रियात्मक भूमि जोत। भारत में अधिकांश कृषि जोत सीमांत प्रकार की रही है, जो इस प्रकार है। जोत के प्रकार: सीमांत जोत ये एक हेक्टेयर से कम जमीन पर, लघु जोत एक से दो हेक्टेयर, मध्यम जोत दो से दस हेक्टेयर और बृहद जोत दस हेक्टेयर से अधिक। अब यहाँ पे हरित क्रांति। अमेरिकी वैज्ञानिक विलियम गैड ने सर्वप्रथम 1960 में हरित क्रांति शब्द का प्रयोग किया था। भारत में हरित क्रांति का आशय कृषि क्षेत्र में परंपरागत तकनीकों तथा खेती की विधियों को आधुनिक विधियों द्वारा परिवर्तित करने से है। डॉक्टर नॉर्मन बोरलॉग, जिन्हें 1970 में नोबेल प्राइज दिया गया था, इन्हें हरित क्रांति का जनक कहा जाता है। डॉक्टर एम एस स्वामीनाथन, इन्हें भारत में हरित क्रांति का जनक कहा जाता है। भारत में उन्नीस सौ छियासठ सड़सठ में हरित क्रांति का प्रारंभ पंजाब, हरियाणा एवं पश्चिमी उत्तर प्रदेश में गेहूं की खेती से शुरू हुआ था। इसमें उन्नत किस्म के बीज, उर्वरक और सिंचाई पर विशेष ध्यान दिया गया। आगे योजना आयोग द्वारा निर्धारित कृषि जलवायु प्रदेश। योजना आयोग एवं कृषि मंत्रालय ने देश को पंद्रह कृषि जलवायु प्रदेशों में विभाजित किया है। प्रदेश के नाम है पश्चिमी हिमालय प्रदेश, जिसका मुख्य क्षेत्र है जम्मू कश्मीर, लद्दाख, हिमाचल प्रदेश एवं गढ़वाल क्षेत्र। पूर्वी हिमालय प्रदेश, जिसमें सिक्किम, मेघालय, अरुणाचल प्रदेश आता है। सतलुज यमुना मैदान, जिसके अंतर्गत पंजाब, हरियाणा, चंडीगढ़, दिल्ली, पश्चिमी उत्तर प्रदेश आता है। गंगा का ऊपरी मैदान, जिसे पश्चिमी उत्तर प्रदेश, उत्तराखंड, हरिद्वार जिला। मध्य गंगा, मध्य गंगा प्रदेश, जिसमें उत्तर प्रदेश और बिहार। गंगा का निचला मैदान ब्रह्मपुत्र घाटी, पश्चिमी बंगाल, दार्जिलिंग को छोड़कर पूर्वी बिहार। पूर्वी पठार एवं पहाड़ी प्रदेश, जिसमें छोटा नागपुर का पठार, दंडकारण्य, ओडिशा, छत्तीसगढ़ और झारखंड।
अरावली मालवा उच्च भूमि जिसमें नागपुर का पठार, महाभारत पठार, विंध्याचल पठार, छत्तीसगढ़, बघेलखंड, बुंदेलखंड, मालवा पठार और बस्तर आता है। महाराष्ट्र का पठार, इसमें दक्कन का पठार, दक्कन का भीतरी प्रदेश जिसमें कर्नाटक, आंध्र प्रदेश, तमिलनाडु के उच्च भूमि, उत्तर के आदिलाबाद जिले में से लेकर दक्षिण के मदुरई तक और पूर्वी तटीय मैदान, इसमें काराकोरम तट, उत्कल और उत्तरी सरकार। आगे पश्चिमी तटीय मैदान जिसमें कोंकण, कर्नाटक, मालाबार तट, गुजरात के मैदान एवं पहाड़ियाँ, कच्छ, कठियावाड़ एवं सौराष्ट्र, संकरा तटीय भाग, पूर्वी नदी घाटी और निम्न भूमि और घाटियाँ। पश्चिमी क्षेत्र, उत्तरी गुजरात, थार मरुस्थल, अरावली एवं पूर्वी अर्धशुष्क प्रदेश, शुष्क प्रदेश, हरियाणा और सीमांत भाग। द्वीपीय प्रदेश जिसमें लक्षद्वीप, अंडमान द्वीप समूह, निकोबार द्वीप समूह आता है। आगे स्लास और बर्न यानी कर्तन दहन प्रणाली। किसान जमीन के टुकड़े साफ करके उन पर अपने परिवार के भरण पोषण के लिए अनाज एवं अन्य खाद्य फसल उगाते हैं। इसे कई नामों से जाना जाता है, जैसे कि मध्य प्रदेश में बेबर दहिया, उत्तर सॉरी आंध्र प्रदेश में पेंडू पेंडा, ओडिशा में पामाडाही, कोमान, बारीगा, पश्चिमी घाट पे कुमारी, हिमालयी क्षेत्र में इसको खील कहा जाता है, झारखंड में करुवा, राजस्थान में वालड़े वाल्टेर, उत्तर पूर्वी प्रदेश यानी असम, मेघालय, मिजोरम, नागालैंड में इसको झूम कहा जाता है, मणिपुर में पामलू, छत्तीसगढ़ में रीप, अंडमान निकोबार में भी इसको रीप कहा जाता है। विश्व में अगर मैक्सिको के मध्य की बात करें, मैक्सिको और मध्य अमेरिका में तो इसको मिल्पा, वेनेजुएला में कोनुको, ब्राज़ील में रोका, मध्य अफ्रीका में मोसले मसोले, इंडोनेशिया लदांग, वियतनाम में रे। आगे फसल के प्रकार। भारत में तीन प्रकार के फसलें होती है, जिसमें प्रकार में दिया गया खरीफ, ये जुलाई से अक्टूबर तक, रबी ये अक्टूबर से अप्रैल और जायद मार्च से जून। खरीफ जुलाई से अक्टूबर, रबी अक्टूबर से अप्रैल और जायद मार्च से जून। कृषित फसलें। भारत उष्ण और समशीतोष्ण दोनों कटिबंधों में स्थित होता है। भारत की फसलें निम्न है। पहला दिया गया खाद्यान्न, चावल, गेहूं, मक्का, ज्वार, बाजरा, राव, रागी, जौ आदि या दाल। पेय पदार्थ में चाय, कहवा, तंबाकू। व्यावसायिक या नकदी फसल जो है उसमें गन्ना, तिलहन जैसे कि मूंगफली, तिल, राई व सरसों, सोयाबीन, रबर, फल और सब्जियां। फिर रेशेदार पौधे जिसमें कपास, जूट, सन, पटुआ और मेस्ता है। अब दिया गया खाद्यान्न फसलें जिसमें कि चावल सबसे अधिक होता है। इसका उत्पादन का आदर्श के लिए पश्चिम बंगाल सबसे अधिक होता है, पश्चिम बंगाल में, फिर उत्तर प्रदेश, आंध्र प्रदेश। इसके लिए तापमान चाहिए 24 डिग्री सेल्सियस, वर्षा 150 सेंटीमीटर वार्षिक, मिट्टी दोमट मिट्टी सबसे अच्छा। किस्म इसका I R twenty, Zia Pusa, Kaveri, I T I E T ten zero three one, I E T one one three six. फिर आता है गेहूँ, जिसका नाम है ट्रेटिकम, बोटनिकल नेम ट्रेटिकम ओस्टिवम। सबसे अधिक उत्पादन में होता है इसका उत्तर प्रदेश, पंजाब, फिर मध्य प्रदेश। तापमान इसका 10 डिग्री से लेकर 15 डिग्री सेल्सियस चाहिए। वर्षा 50 से लेकर 75 सेंटीमीटर वार्षिक। मिट्टी कौप की मिट्टी। किस्म कल्याण, सोना, सोनालिका, छोटी लड़मा, सरबती, सोनरा, सोना 227। इसके बाद है ज्वार, ये कर्नाटक महाराष्ट्र टॉप पे है। तापमान चाहिए इसका 27 से लेकर 32 डिग्री सेल्सियस। इसमें वर्षा चाहिए 30 से लेकर 65 सेंटीमीटर और मिट्टी काली चिकयुक्त मिट्टी और दोमट मिट्टी। फिर आता है बाजरा। बाजरा इसके लिए राज्य है हरियाणा, मध्य प्रदेश, गुजरात। मिट्टी चाहिए काली छिछली दोमट मिट्टी। वर्षा 40 से 50 सेंटीमीटर और तापमान 25 से लेकर 31 डिग्री सेल्सियस। मक्का, मक्का में आंध्र प्रदेश, कर्नाटक, महाराष्ट्र टॉप पर है। तापमान 21 से लेकर 27 डिग्री सेल्सियस, वर्षा 50 से लेकर 75 सेंटीमीटर। मिट्टी इसका सुप्रवाहित कौप लाल दोमट मिट्टी और किस्म इसका गंगा 101, गंगा 3, हिमालय 123, जवाहर प्रभात आदि है। इसके बाद है जौ। जौ में शीर्ष स्थान पर राजस्थान, उत्तर प्रदेश, हरियाणा। तापमान 10 से लेकर 18 डिग्री सेल्सियस, वर्षा 70 से लेकर 90 सेंटीमीटर और मिट्टी चाहिए हल्की जलोढ़। चना, चना में शीर्ष पर है मध्य प्रदेश, फिर राजस्थान, महाराष्ट्र। तापमान 20 डिग्री से लेकर 25 डिग्री सेल्सियस, तापमान 40 से लेकर 50 सेंटीमीटर, मतलब वर्षा माफ कीजिएगा। मिट्टी हल्की बलुआ मिट्टी चना के लिए। फिर है अरहर। अरहर में महाराष्ट्र, कर्नाटक, मध्य प्रदेश, महाराष्ट्र, कर्नाटक, मध्य प्रदेश। तापमान 20 से लेकर 25 डिग्री सेल्सियस, वर्षा 40 से 80 और मिट्टी चाहिए कौप या काली मिट्टी। काली मिट्टी कोई कौप पढ़े थे अभी। अब है बागवानी फसल जिसमें कि चाय शीर्ष पे असम है, फिर पश्चिम बंगाल, तमिलनाडु। तापमान चाहिए 24 से लेकर 30 सेंटीमीटर, वर्षा 150 से लेकर 250, जो कि काफ़ी अधिक हुआ। मिट्टी इसका सुप्रवाहित गहरी भुरभुरी दोमट मिट्टी, जीवांश युक्त, जिसमें पाला चाय की फसल के लिए हानिकारक है, पाला नहीं पड़ना चाहिए। भूमि पहाड़ी ढाल युक्त भूमि हो। अब इससे आगे जो एक्सरसाइज है वो है जल संसाधन एवं बहुउद्देशीय नदी घाटी परियोजना। तो इसमें भारत की सिंचाई योजना आयोग ने भारत में सिंचाई संबंधी योजनाओं को तीन भागों में बांटा है। पहला है बृहद सिंचाई योजना। बृहद सिंचाई योजना, इसके अंतर्गत उन सिंचाई योजनाओं को सम्मिलित किया जाता है जिनके अंतर्गत दस हजार हेक्टेयर से अधिक की कृषि योग्य भूमि आती है। इसमें नहर एवं बहुउद्देशीय योजनाएं शामिल है। आगे है मध्य सिंचाई योजना। इस वर्ग में सम्मिलित सिंचाई योजनाओं के अंतर्गत कृषि योग्य क्षेत्र 2000 हेक्टेयर से अधिक किंतु 10,000 हेक्टेयर से कम आता है। फिर आता है लघु सिंचाई योजना। इसमें जो सम्मिलित सिंचाई योजना है वो 2000 हेक्टेयर से कम होता है किंतु कुएं, तालाब आदि को इसमें सम्मिलित किया जाता है। अब है सिंचाई के साधन। सिंचाई के स्रोत भूमिगत जल और धरातलीय जल। भूमिगत जल में कुआं और नलकूप आता है, जबकि धरातलीय जल में तालाब, नहर। नहर को नियतवाही और अनियतवाही होता है, जबकि तालाब में प्राकृतिक और कृत्रिम है।
सर्वाधिक सिंचित क्षेत्रफल वाले पांच राज्य में पहले पे है उत्तर प्रदेश, फिर राजस्थान, पंजाब, मध्य प्रदेश और फिर आंध्र प्रदेश। पहले स्थान पे उत्तर प्रदेश है। कुल क्षेत्रफल के प्रतिशत दृष्टि से सर्वाधिक सिंचित पांच राज्य में पंजाब, हरियाणा, उत्तर प्रदेश, तमिलनाडु और बिहार है। पहले स्थान पे इसमें पंजाब और फिर हरियाणा है। यहाँ पे साधन में दिया गया है कि सबसे अधिक साधन जो होता है वो नलकूप और कुएं से होता है, सत्तावन प्रतिशत। उससे कम आपको मिलेगा नहर से होता है बत्तीस प्रतिशत, तालाब से छः प्रतिशत, अन्य साधन से पाँच प्रतिशत, वर्षा वर्षा सब हो जाता है। शीर्ष तीन नहर सिंचाई राज्य में पहले स्थान पर जम्मू कश्मीर, फिर छत्तीसगढ़ और हरियाणा। शीर्ष तीन कुआं, कुआं सिंचित राज्य, शीर्ष तीन कुआं सिंचित राज्य जिसमें पहले स्थान पर आता है गोवा, द्वितीय स्थान पर महाराष्ट्र, तृतीय स्थान पर राजस्थान जो कुएं से सिंचाई करता है। तालाब वाले में पहले स्थान पर आ गया है महाराष्ट्र, फिर आंध्र प्रदेश। अब यहाँ पे राज्य पंजाब का दिया है नहर, मतलब कौन से राज्य में कौन सा नहर है इस टाइप से दिया गया है। तो पंजाब में सरहिंद नहर, नांगल बांध नहर, ऊपरी बाड़ी दोआब नहर, बिस्त दोआब नहर, भाखड़ा नहर और पूर्वी नहर। फिर आता है हरियाणा, पश्चिमी यमुना नहर, गुड़गांव नहर, पश्चिमी यमुना नहर और गुड़गांव नहर हरियाणा। उत्तर प्रदेश एवं उत्तराखंड में आगरा नहर, पूर्वी यमुना नहर, ऊपरी गंगा नहर, निचली गंगा नहर, शारदा नहर, बेतवा नहर, केन नहर, धसान नहर। फिर आता है ओडिशा। ओडिशा में केंद्रपारा नहर, तल तलनंदा नहर, महानदी डेल्टा सिंचाई की योजना। अब है बिहार झारखंड। बिहार में पूर्वी सोन नहर और झारखंड में पश्चिमी सोन नहर, त्रिवेणी नहर, कनाडा बांध की नहरें, गंडक बांध योजना। फिर आता है पश्चिम बंगाल, मिदनापुर नहर, एडन नहर, तिलपारा बांध की नहरें, दामोदर नदी की नहरें। आगे भारत की प्रमुख बहुउद्देशीय परियोजना, जिसमें पहला है दामोदर घाटी परियोजना, ये दामोदर नदी पर है। यह टेथिस घाटी परियोजना पर आधारित है। संपूर्ण परियोजना के अंतर्गत आठ बांध एवं एक अवरोधक बांध बनाया गया है। बोकारो, चंद्रपुरा, पतरातू एवं दुर्गापुर में ताप विद्युत गृहों के निर्माण किया गया है। इससे लाभान्वित राज्य है झारखंड और पश्चिम बंगाल। उद्देश्य इसका है विद्युत उत्पादन, बाढ़ नियंत्रण एवं सिंचाई। भाखड़ा नांगल परियोजना, यह संसार का सबसे ऊंचा गुरुत्वीय बांध है। बांध के पीछे झील का नाम गोविंद सागर है। यह हिमाचल प्रदेश में है। यह भारत की सबसे बड़ी बहुउद्देशीय परियोजना है भाखड़ा नांगल। ये सतलज नदी पर है। पंजाब, हरियाणा, राजस्थान को फायदा मिलता है। यह जल विद्युत उत्पादन एवं सिंचाई के लिए है। आगे ब्यास परियोजना, ब्यास नदी पर है। पंजाब, हरियाणा, राजस्थान लाभान्वित है। जल विद्युत और सिंचाई के लिए। कोसी परियोजना, यह भारत व नेपाल की संयुक्त परियोजना है, कोसी नदी पर है, बिहार और नेपाल लाभान्वित होता है, बाढ़ नियंत्रण, सिंचाई एवं जल विद्युत के लिए। हीराकुंड परियोजना, यह विश्व का सबसे बड़ा मुख्य धारा बांध है। इसकी ऊंचाई, इसकी लंबाई चार दशमलव आठ किलोमीटर और ऊंचाई इकसठ मीटर है। महानदी पर हीराकुंड बिराज और टिकरपारा पर तीन बांध बनाए गए हैं। यह महानदी पर है, ओडिशा में, जल विद्युत और सिंचाई के लिए। चंबल परियोजना, ये गांधी सागर बांध मध्य प्रदेश, राणा प्रताप सागर बांध राजस्थान, जवाहर सागर बांध राजस्थान। राजस्थान और मध्य प्रदेश का हिस्सा इसमें फिफ्टी फिफ्टी का आता है। चंबल नदी पर है, राजस्थान और मध्य प्रदेश को फायदा होता है जल विद्युत, सिंचाई एवं मृदा संरक्षण के लिए। आगे है मयूराक्षी परियोजना, यह यह मैसेंजोर या कनाडा बांध कहते हैं इसको। यह मयूराक्षी नदी पर है, पश्चिम बंगाल में, सिंचाई और विद्युत उत्पादन के लिए। रिहांद बांध परियोजना, इस बांध के पीछे गोविंद बल्लभ पंत सागर नामक एक कृत्रिम झील बनाया गया है। यह रिहांद नदी पर है, उत्तर प्रदेश और मध्य प्रदेश लाभान्वित होता है विद्युत और जल विद्युत के लिए, सिंचाई और जल विद्युत के लिए। फिर है थीन बांध परियोजना, रावी नदी पर पंजाब में सिंचाई के लिए। गंडक नदी परियोजना, ये गंडक नदी पर बिहार और उत्तर प्रदेश सिंचाई एवं विद्युत उत्पादन के लिए। टिहरी बांध परियोजना भीलगंगा एवं भागीरथी पर उत्तराखंड में जल विद्युत के लिए। मीता टीला परियोजना बेतवा नदी पर उत्तर प्रदेश और मध्य प्रदेश में विद्युत और सिंचाई के लिए। फिर है फरक्का बैराज परियोजना, ये हुबली पर पश्चिमी बंगाल में सिंचाई और नौ परिवहन के लिए। माही परियोजना, ये माही नदी पर गुजरात राजस्थान में सिंचाई के लिए। नर्मदा घाटी परियोजना, इसमें गुजरात के सरदार सरोवर बांध एवं मध्य प्रदेश के नर्मदा एवं इंदिरा गांधी सागर बांध का निर्माण किया जाना। ये नर्मदा नदी पर है, गुजरात, मध्य प्रदेश, महाराष्ट्र और राजस्थान में है। यह सिंचाई और जल विद्युत के लिए उपयोगी है। आगे है नाथपा झाकड़ी परियोजना, यह सतलज नदी पर है, हिमाचल प्रदेश में जल विद्युत के लिए। तुंगभद्रा परियोजना, तुंगभद्रा नदी पर कर्नाटक और आंध्र प्रदेश पे विद्युत उत्पादन और सिंचाई के लिए। नागार्जुन सागर परियोजना कृष्णा नदी पर आंध्र प्रदेश में सिंचाई और विद्युत उत्पादन के लिए। कोयना परियोजना कोयना नदी पर महाराष्ट्र में जल विद्युत के लिए। रामगंगा परियोजना रामगंगा उत्तरांचल सिंचाई और जल विद्युत के लिए। सलाल परियोजना चिनाब नदी पर जम्मू कश्मीर में जल विद्युत के लिए। घाट प्रभा परियोजना घाट प्रभा कर्नाटक सिंचाई और जल विद्युत। मालप्रभा परियोजना मालप्रभा ये कर्नाटक में सिंचाई के लिए। ऊपरी कृष्णा परियोजना कृष्णा नदी पर कर्नाटक में सिंचाई के लिए। पंचम पाद परियोजना गोदावरी आंध्र प्रदेश में सिंचाई के लिए। परम्बिकुलम अलियार परियोजना परम्बिकुलम तमिलनाडु केरल, इसमें सिंचाई और जल विद्युत के लिए। अलमट्टी बांध परियोजना कृष्णा नदी पर आंध्र प्रदेश, कर्नाटक और महाराष्ट्र में जल विद्युत और सिंचाई के लिए। मेट्टूर परियोजना ये कावेरी नदी पर है तमिलनाडु में जल विद्युत के लिए। श्री सैलम परियोजना कृष्णा नदी पर आंध्र प्रदेश में जल विद्युत। इडुक्की परियोजना पेरियार नदी केरल जल विद्युत के लिए। निजाम सागर परियोजना मंजरा नदी पर आंध्र प्रदेश में जल विद्युत। शिव समुद्रम परियोजना कावेरी नदी कर्नाटक जल विद्युत के लिए। छोम बांध कृष्णा नदी पर महाराष्ट्र जल विद्युत के लिए। सारावती परियोजना सारावती नदी कर्नाटक जल विद्युत के लिए। राजघाट परियोजना बेतवा नदी पर मध्य प्रदेश उत्तर प्रदेश, ये सिंचाई और जल विद्युत के लिए। उकाई परियोजना तप्ती नदी पर गुजरात सिंचाई और जल विद्युत के लिए। साबरमती परियोजना साबरमती गुजरात जल विद्युत के लिए। स्वर्ण रेखा परियोजना स्वर्ण रेखा झारखंड जल विद्युत सिंचाई के लिए। कोयल कोरो परियोजना कोयल कोरो झारखंड जल विद्युत के लिए। मचकुंड परियोजना मचकुंड आंध्र प्रदेश ओडिशा सिंचाई एवं जल विद्युत के लिए। तवा परियोजना तवा नदी पर मध्य प्रदेश सिंचाई के लिए। आगे छिबरो पान बिजली परियोजना घाघरा नदी पर उत्तर प्रदेश जल विद्युत के लिए। पार्वती जल विद्युत परियोजना पार्वती ये हिमाचल प्रदेश हरियाणा दिल्ली जल विद्युत के लिए। कालिंदी परियोजना कालिंदी कर्नाटक में जल विद्युत के लिए। काकरपारा परियोजना ताप्ती गुजरात जल विद्युत के लिए। पोंग बांध परियोजना ब्यास हिमाचल प्रदेश जल विद्युत सिंचाई के लिए। दुलहस्ती परियोजना चिनाब नदी पर जम्मू कश्मीर जल विद्युत के लिए। आगे भी कुछ है। तुलबुल परियोजना झेलम ये जम्मू कश्मीर में जल विद्युत के लिए। बगलिहार परियोजना चिनाब जम्मू कश्मीर में जल विद्युत के लिए। उड़ी परियोजना झेलम नदी पर ही जम्मू कश्मीर में जल विद्युत के लिए। तीस्ता परियोजना तीस्ता नदी सिक्किम में जल विद्युत और बाढ़ नियंत्रण के लिए। शारदा परियोजना शारदा नदी पर उत्तर प्रदेश में सिंचाई और जल विद्युत के लिए। पाइकारा परियोजना पाइकारा नदी पर तमिलनाडु में जल विद्युत के लिए। पापनासम परियोजना ताम्रपाणी ताम्रपार्णी तमिलनाडु जल विद्युत परियोजना है। पल्ली पल्लीवासल परियोजना मदिरा पूजा केरल जल विद्युत के लिए। बारगी परियोजना बारगी नदी पर मध्य प्रदेश जल विद्युत के लिए। वान सागर परियोजना सोन नदी पर मध्य प्रदेश उत्तर प्रदेश बिहार में जल विद्युत एवं सिंचाई के लिए। थावर सिंचाई परियोजना थावर नदी पर मध्य प्रदेश में सिंचाई के लिए। ओड़ाई परियोजना ओड़ाई नदी पर राजस्थान सिंचाई के लिए। रंजीत सागर बांध परियोजना रावी नदी पर पंजाब राजस्थान जल विद्युत के लिए। भीमा फर्स्ट भीमा सेकंड परियोजना पवना महाराष्ट्र जल विद्युत के लिए। आगे है भद्र परियोजना भद्रा परियोजना भद्रा नदी पर कर्नाटक जल विद्युत और सिंचाई के लिए। दुर्गापुर बैराज परियोजना दामोदर झारखंड पश्चिम बंगाल बाढ़ नियंत्रण और जल विद्युत के लिए। हिडकल परियोजना घाट प्रभा कर्नाटक जल विद्युत के लिए। कुंडा परियोजना कुंडा तमिलनाडु जल विद्युत एवं सिंचाई के लिए। पनाम परियोजना पनाम गुजरात सिंचाई के लिए। लक्ष्मी सागर बांध परियोजना बेतवा उत्तर प्रदेश सिंचाई जल विद्युत के लिए। कोलडेम परियोजना सतलज हिमाचल प्रदेश जल विद्युत के लिए। गिरना परियोजना गिरना महाराष्ट्र जल विद्युत एवं सिंचाई के लिए।
अब आगे भारत और पड़ोसी देश के साथ जो परियोजना है, जिसमें चूखा और विद्युत परियोजना भारत और भूटान पे है बिंगचू नदी पर, ताला परियोजना भारत और भूटान का वांगचू नदी पर ही, सांकोस परियोजना भारत और भूटान ये संकोश नदी पर, टनकपुरा बांध परियोजना भारत और नेपाल महाकाली नदी पर, कोसी परियोजना भारत और नेपाल कोसी नदी पर, पंचेश्वर परियोजना भारत और नेपाल महाकाली नदी, शारदा परियोजना भारत और नेपाल काली नदी। आगे भारत और पाकिस्तान के बीच जो विवादित नदी परियोजना है, जिसमें दुलहस्ती जल विद्युत परियोजना चिनाब नदी पर है, सलाल परियोजना चिनाब नदी, किशनगंगा परियोजना किशनगंगा नदी, बगलीहार बांध विद्युत परियोजना चिनाब नदी, किरथई बांध परियोजना, सावलकोट बांध परियोजना सब चिनाब नदी पर है पाकिस्तान के साथ। और आगे कुछ और इंपॉर्टेंट तथ्य दिया गया है, जिसमें कि दार्जिलिंग स्थित सिंद्रपोंग जल विद्युत परियोजना अठारह सौ संतानवे भारत की सबसे पुरानी जल विद्युत परियोजना है, जिसके बाद 1902 में कावेरी नदी पर शिव समुद्रम जल विद्युत परियोजना स्थापित हुई थी। तो ये अठारह सौ सत्तासी संतानवे में। ओबरा बांध रिहंद नदी पर स्थित है। बुक्सा बांध परियोजना दार्जिलिंग में स्थित है, जिसे उन्नीस सौ बिरानवे में राष्ट्रीय पार्क का दर्जा दिया गया था। कोलपोंग जल विद्युत परियोजना अंडमान निकोबार द्वीप समूह में स्थित है। तेलुगु गंगा परियोजना कृष्णा नदी पर प्रारंभ की गई। भारत बांग्लादेश के मध्य तिपाईमुख बांध परियोजना और तीस्ता नदी जल बंटवारे को लेकर विवाद चल रहा है भारत बांग्लादेश का। खोसला समिति सरदार सरोवर बांध से सम्मिलित है। अब आगे खनिज संसाधन, इसको हम अगले वीडियो में पढ़ेंगे। सेशन मेरे अच्छा लगा हो तो लाइक एंड शेयर जरूर कीजिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।